तो यार MBCNs, तुम लोगों को लग रहा होगा, ठीक है, कि भाईया ने तो हम लोग को भूली गए, भाईया तो हम को खमेशा भूल जाते हैं, ऐसा नहीं है बेडा, तुम्हारे लिए भी OneShot Series आएगा मैंने बोला था, ठीक है, और तुम लोगों के लिए ले करके आ गए है, यार फिर आगे का चैप्टर है, लेकिन हम इसको पहला चैप्टर बना रहे है, यार फिर यार मुझे लगता है कि फोड़ से ज्यादा वेटेश करी करता है, और यहां पर बच्चों को थोड़ी से ज्यादा डिफिकल्टी आती है, तो हम जो श्टार्ट कर रहे हैं लोगों को जादा लेने की ज़ुरत नहीं है, तुम्हारा ज्यादा बन्चॉट लंबा भी नहीं होगा ठीक है, ऐसा उमीद घरते हैं बाकी समझाने के उपर है, मैंने क्योंकि ऐसा डिसाइड किया हुआ है कि अगर किसी बच्चे ने इस पूरे के पूरे चैप्टर को नहीं भी पढ़ा है, तो उसको बेटा जीरो से लेकर के एडवांस तक सारी के सारी चीज़े समझ में आनी चाहिए, इस तरीके से इस चैप् सब्सक्राइब करेंगे, इसके डिस्क्रिप्शन वाक्स में तुम लोग को नोट्स में क्या होने वाला है, उस नोट्स में पहली बात, जितना डेफिनेशन, जितना डेरिवेशन, जितना कोश्चन, तुम्हारे एक्जाम में आने वाला है, सारे का सारा समा देंगे, सासी में मिम्स रहेंगे, बड़ी मरीया, बडिया, मिम्स का हैं, देखो बढ़ते समय बोरिंग नहीं लगना चाहिए, तो हमने वाब दर मीम्स के साथ निछोगे है तो क्या होता है उसके साथ हम लोग कर लेंगे इस तॉपिक को इस तरीके से था उसका एक मजाग बना रखा था अब उस मुझे वह पूरा कंसेप्ट याद हो गया जैसे कि एक लाइट है अब उसके सामने के साथ कंसेप्ट को कर दें तो हम लोग को कंसेट याद हो जाता है इस कारण से उसमें बहुत सारी मीम्स मैंने डाल रखी है तो देख ले न उसके साथ आंसर मैच कर लेना एक बार आंसर मैच कर लिए कि वह सहीं किया है फिर तुमको मिलेगा मेरा प्रैक्टिस शीट में क्या होगा प्रैक्टिस शीट में बेटा तुम्हारे बहुत तगड़े तगड़े कुशन होने वाले हैं MCQS format के Assertion Reason format के competency-based जो हम लोगों का बोर्ड इस बार इंटर्ड्यूस कर रहा है नए टाइप के questions कंपिटेंसी-based questions होंगे यार उसके अंदर और बहुत सारे तुम्हारे सब्जेक्टिव वाले questions भी होंगी यानि कि यार इसको प्रैक्टिस करने के बाद तुम्हारे ये चैप्टर इतना तगड़ा हो जाएगा कि वोर्ड एक्जाम में तुम लोग को और कुछ पढ़के जान अगर तुम अलस्री करते हो अपना self note नहीं बनाते हो तो तुमको कुछ भी याद नहीं होने वाला ये guarantee मैं देसकता हूं नोट्स आजंकी मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ लेकिन सेट नोट्स बनाओगी तभी कि we should be show कर रहे है बीना copy को खोले आंبा जो हम लोगों को समझ में आया है जो हम लोगों ने पढ़ा है जो आँ इन सारी चीजों को करनेट करते हुए है सित्कून्स लिखना अगर बीना देखहिए लिख लोगे तो तुम को पदा चल जाएगा कि जतनी सारी बात याद थीतनी सारी याद नहीं थी उसको बाद में कॉपी में चेक करो नहीं जो इक पूर इब में कुल गी काम करेंहें कि इतना में बनेगा कि एक जाम में usнозन को जादा याद नहीं करना पड़ेगा याद नहीं करना है समझना है चीजू को और जिब समझ जयोगे तो खुद खुद याद हो जायगा समझ करके चलना था तो बात होगी तो बैश्य में तो इस कर लोगे तो क्या करना दूसरे दिन कोई भी lecture देखना है अगले चैप्टर का इस तरीके से तुम आगे बढ़ते चलो मैं ग्यारेंटी दे रहा हो कि तुम्हारे क्लास 10 में 95% से ज्यादा निकल के आएंगे 95% से ज्यादा निकल जाएंगे यह भाया की गैरंटी है भाया की गैरंटी है विता और यह किसके लिए है तो यह ह भोड वालों के लिए है हना क्लास 10 वोड वालों की क्लास 10 adesso ।ор गलाकर। से में लीट गाइक है सब्सॉद को नहीं कोई तो सकते हैं तुम लोग यहहां जैसे जाएंगे बढ़ कि लिए अलग से ले करके आएंगे ठीक कि मुझे पता है इशू ने हम लोगों को बोला था कि भाया आईसी एसी का पेपर शुरू होने वाला 26 तारिक से लास टेन का बच्चे है वो और उसने बोला था कि भाया थोड़ से हम लोग ले भी content लेकर क्या हो तो यार तुम्हारे लिए बिल्कुल लेकर क्याएंगे तुम्हारे लिए तो यार यह तुम लोग के लिए दोनों के लिए होगा तो इस चीज को फॉलो करते वह चलोगे और electricity अपन अब चैप्टर शुरू करते हैं ठीक है अब हम लोग चैप्टर शु लेक्तर करेंट जो उसी को फ्लो करते हैं यह करेंटरिक्राइं कर Whereas कर रहे होता है इस出 MS of energy source of energy जब मैं पूछू electricity क्या है electricity क्या है कैसे generate होती है नहीं electricity क्या है तो भीया it is a source of energy और energy क्या होती है energy भीया हमारी होती है ability to do work ability to do work ध्यान से सुनना मैं तुमको इस पूरे chapter को एक अलग तरीके से भी पढ़ाना चाहरा हूं ताकि तुम लोग समझ पाओ कि electricity विजिकली है क्या है और energy हमारा होता है ability to do work अब बताओ कि अगर मुझे refrigerator को refrigerator को काम कराना है refrigerator बोले तो फ्रीज रे बाबा ठीक है क्या बोले तो फ्रीज बहुत साथ लोग इसको फ्रीज बोलते हैं थेक है तो हम दों को पता है तो हम दोनों को भ करना है उसको काम करना तो कैसे काम करेगा बिवस्क्त इनी पड़ेगी ताब उसके अन्दर चलाना है मुझे और चलाना है मुझे कुछ और चलाना है या कुछ भी हो जैनेरलुली हर चीज़ के लिए टो इलेक्टरशीट अ कि नहीं झाल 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 अगर किसी बॉडी के पास मास है थाना किसी बॉडी के मास मास है तो मास को कैसे से करते हैं किmaوقं इंसाइड बोडर इंसाइड अब करते है यह दूरा बोलते हो तो मैतर को कैसे करते हो इसके पास मास होता है है और वोल्यम होता है मैंने ह्वेरे घृट अब मास की होता है जिसकी अंदर मैंटर होता है टर तो हमारा जो होता है यह कहीं लूभ होतना लूभ तो पूरे definition का लूभ टो दूम जब में करनना तो तुम यह बने किसी इतना मैंटर हे उतना उसका बात बिल्कुल बात सही है बात गलत नहीं है याद रखना बात गलत नहीं है पर अधूरी है अधूरी है और दूसरे तुम बोलते हो बया कि matter को explain करना है तो matter ऐसा चीज है जिसके पास माल रहे है कि matter inside a body है दूसरा इसका definition तो बता सकते हो बीटा कि मास खुद का होना चाहिए that is mass is a property of a body mass is a property of a body property of a body यह किसी भी body की property है देखो बीटा बाडी की property का क्या मतलब यह देखो यह चिंटू है चिंटू कौन है बीटा चिंटू ठीक है अब चिंटू के चाहित है इसक्वाले वाले बाल है इसके पास हाना इसक्राइड हेंस क्या है उश्क्राइड है ुडुक्त जूपडबारte कानी अभुच नहीं है अब इसे चानल के साथ इसका क्या है यह प्रॉपरटीत फेंट यह इस चिंटू प्रॉपटी ढिस बोड़ी के पास खुद का मास होना चाहिए इस बॉड़ी की प्रॉपर्टी है इसके बॉड़ी के पास जैसे कि हम बोल रहे कि अगर कोई बॉड़ी है या कोई मैटर है तो उस मैटर के पास उसके पास बोड़ी की प्रॉपर्टी है मास और उसी बॉड़ी की दूसरी प्रॉपर्टी है इसके करण सिजस के उपर ग्रैविटेशन फॉर्स लगाता है जिसको हम बोलते हैं ग्रैविटेशन फॉर्स जिसको को बोलते हैं ग्रैविटेशनल और खुद भी उस ग्रैविटेशनल फॉर्स को एक्सपीरेंस करता है यह होती है उसके प्रपटी उस बॉड़ी की एक प्रपटी जिसको मैं कोशिश कर रहे हैं तो तुम लोगे लिए ईजी पे ईजी रहो हूं ठीक है लेकिन ऐसा ना तो थोड़ा सा समस्क्राइब तो यह मास तो समझ में है उसी तरीकी से प्रॉपर्टी की जिस कारण से वो दूसरे चार्ज बॉड़ी के ऊपर एक फोर्स लगाएगा यार जिस फोर्स को आपन क्या बोलेंगे इलेक्ट्रमैगनेटिक फोर्स इस फोर्स को पर्या बोलेंगे या है एकसपिरेंस करेंगा अब इपर होसी ता इसक प्रोपिछ नेक्मेंस इन स्कूछ अलशा होता है लेकिन हमको अभी पढ़ ईसको न इसका और इसके फड़ा-फट से बाकी सारी चीजों के बारे कारे करें नहीं को इसको शॉट में लिखते हैं तो रीप्रेजंटेशन रिफ्रेसेंटेशन करूंगा यह बैटा स्मॉल क्यों यह फिर केपिटल शोट कर सकते हूं तुम्हारे में सिर्फ एसा यूनिट है एसा यूनिट क्या होता है इसका औव्यस बात कुलंब होगा इसको अपन दिखाते है capital C से चार्ज का साइवनिट होता है क्या बता है कुलंब ठीक अब या इसका cgs यूनिट की बात करोगे पूछता नहीं है पर अब फिर भी तुम लोगों के लिए बता देते हैं तो लिए सब्सक्राइब अब आल याज को देख लो और एक बार नज़रे मार लो ताकि तुमको याद रहे बेड़ा एक होता है फ्रेंक्लीन इसकी स्पेलिंग होपली सही है और एक होता है यह स्व पूले तो स्थाटिक उनिट इसकी तिनों थो खो जा मौन सा होता है बीड़ा Fada कौन सा दे वाड़ यह होता है एक फराड़े के अंदर मैं तुमको बता हुँ तो 96500 कुलम्स होते हैं तो किसी काम का नहीं है कि कि कितने को थे बस फिर एक बार देखलो एक प्राक्टिकल यूनिट है समय वह टाला किये हो तुम्हारे काम का नहीं है लेकिर प्र कई खते हैं य', अध्य को प्राक्टिकल यूट हो थ AZ सक फाल हो गया ङोगिया आप यह रिप्रेजे만टीशन अगे सब्सक्राइज बात की होस्की प्रेजेशन अथी आप कि यहां तक सब्सक्राइब होई कि खाया किषिए बॉड़ी के उपर अगर चार्ज है और दूसरे बटी चार्ज तो उन दोनों के बीच में ऐख लगएगा इस कि जैसे एक्स्पिरेंस करेगा और अप्लाय करेगा अब बात बताना कि ग्रैविटेशन में तो हमेशा अट्रैक्शन हो रहा था तो यहां पर अट्रैक्शन और रिपल्शन कहां से आ गया यह दो अलग-अलग टाइप के फोर्स कहें लगा रहा है बताईए बताते हैं अभी से मिटा देते हैं यह लोग अब बात करते हैं कि टाइप्स ऑफ चार्जेस केते होते हैं थोड़े नए तरीके से पड़ों के बिड़ा तुम लोग अच्छे तरीके सानी चाहिए मेरे हिसाब से तभी जाकर कि आगे का जो एडवांस कंसर्ट्स होते हैं बाद में इवन यह पढ़े में डिड़ी पॉजिटिफ यह अब बताो कितने के चार्जेस होते हैं वहए हम वाली चार्ज और अच्छाईवाली charge एक बुरायी वाली चार्ज एक अच्छाही वाली चार्ज जेल्ग यह जो पॉजितिव चार्ज है एक बुजितिव चार्ज का है वहाद्में को नेगेटिव बनने का सॉर्प है जो चौछ है यह ना तुम लों का है श्टाक टॉक्सिक स्कूल चलो तो भया पॉजिटिव चार्ज होता है याद रखना तुमको बता दू नूट्रल नूट्रल इस नॉट अचार्ज बहुत सरे महन कला कर लो नूट्रल को भी एज़ चार्ज कंसिडर कर लेते हैं मेरे हुश्यार बच्च क्या है क्या वो राज्ज है अब एक गमार आदमी स्टेट ऑफ मैंटर होता है उसी तरीके से यह चार्ज का श्टेट है यह चार्ज बोडिका सेट है किसी बटी का एक स्टेट होता है जिसको बूलते है प्रकॉत होते हैं कि नहीं हो कि अब यहां से सुना बिटा मैंने अभी तुम लोग से पूचा कि यह ग्रेविटेशन जो होता है कि अब इस सब्सक्राइब बताओ बताओ ऐसा क्यों बताओ जल्दी बताओ ऐसा क्यों विए ग्रैविटेशनल फोर्ष में जिस प्रॉपर्टी का यूज होता है दैट इस मास और बेटा मास का जरा मुझे बताना कितने टाइप होते हैं मास का क्या टाइप होता है यह तो आलवेस पॉजिटिव होगा यह तो नहीं 0 हो सकता है नहीं नेगेटिव हो सकता है नहीं कुछ और हो सकता है मास तो हमेशा पॉजिटिव होगा अब बेटा यह जब हमेशा पॉजिटिव है यह जब हमेशा पॉजिटिव है तो फोर्ष कितने टाइप कर लेगा ओल्ली वन टाइप अल्ली वन टाइप और यहां पर बोलेंगे लेक्ट्रोस में तो रिपल्शन भी देखते हैं और अट्राक्शन भी देखते हैं तुम लोगों ने देख रहा होगा है पर एक रिपल आपर अगर अगर थैक्षन हो रहा है और फार कियो लग है क्योंकि वह पास दो टाइप के चार्ज़ है एक रहुग अगर हमारे पास दो टाइप के चार्ज है तो लोग पास वह भी दो 2 type का होगा अब थीजिए का होगा और अब बोलो बेटा फील हुआ की नहीं आई यह बहुत इप्टेंट है बच्चे और यह तुम आगर नहीं समझोगे तो पिजिक्स में क्या ही समझोगी क्या ही समझागे अगर यह नहीं समझागे तो अगो अगर क्लास में कोई शही नहीं बटने का अरे जाए और क्लास में समझ गया ना नहीं वह थो कितनी स्मार्ट हो कितनी हेल्प्फुल हो कितनी अच्छे और तोंव तो नहीं थोड़ीकित अब तो कि यह बाद तो तुमने बताई नहीं आधे उद्री बात बता करके आगे बगरे यह इतने जल्द जल्द आगे नहीं बगना है सुनो इसको समझने के लिए इसको समझने के लिए तुमको दो से तीन चार्ज यह बाद पता दू ऐसा कुछ बता दू जिसको सुनने के बाद तुम्हेरे दिमाग के पर खच्चे और जाएं तो वहां पर दिमाग को थोड़ा शांत रखना क्योंकि बढ़ा अगर तुम साइंस लेन है अगर तुमको ऐसा चीज बता दे तुमने आज तक नहीं सुना हो तो रोने मत बढ़ जाना क्या हमको क्या हमको फंडमेंटल चार्जिस के बारे में पता है कि फंडमेंटल पार्टिकल्स फंडमेंटल पार्टिकल्स ठीक अब बोलोगे हम बिल्कुल पता है देखो फंडमेंटल पार्टिकल्स के अंदर हम कहेंगे कि हमारा तीन ठोग आता है इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन ठीक है प्रोटॉन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन अग याद रखना इससे बहुत ही जादा बहुत ही जादा बहुत ही जादा अमाउंट में हमाएर पास fundamental या elementary particles होते हैं अब elementary particles और fundamental particles में different है अगर तुम तीनों को elementary particles बोलते हो तो एक बार सही है लेकिन fundamental particles बोलते हो तो बिल्कुल गलत है इसके कारण से हमारा पुरा रखा है तो वहाँ पर तीनों ही जहीं हैंगी यानिक प्रोटॉन न्यूट्रॉन अगर फंडामेंटल पार्टिकल्स नहीं है याद रखना इसमें से सिर्फ इलेक्ट्रॉन है सिर्फ फंडामेंटल पार्टिकल्स इलेक्ट्रॉन है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन और नौट फंडामेंटल पार्टिकल्स अब होपुली तुम इन तीनों चार्जेस के बारे में पढ़के आए होगे क्लास 9 के अंदर और तुम लोगों मैं सिद को क्या होता है क्या होता है आगत तुम लोगा है कि से नहीं बहुत है हुआ हुआ है यृग 3 को बहुत है तो पर इसमी है ऩिया दो of quarks से こう-soaps से मिलकर चाहर से बनाई स्को bei असको नहीं बोलते वो किसी और सब्सक्रा करके नहीं बनाएं इसका अब स्कारन से हम लोग को कि सब्सक्राद करेंगे तो уж क्कुन को उनको बहुत जादा मुश्किल होता है और तुम लोगा पता है सब्सक्रादा कम किसका Maas से एलेक्ट्रॉन का मास् पूरी सब्सक्राइब कम है और उसको डिटेक्ट काना बहुत मुश्किल होता है यह सारी है अब तुम चाहो अगर नहीं सीखना है तुमको फंडामेंटल पारिकल्स के बारे में जानना है तो हमने एक वीडियो नाम से तो उस कुरियोसिटी वाले ज इसमें से एलेक्ट्रॉन जो है हमारा फंडामेंटल पार्टिकल्स है हालाग कि अभी हम लोग को इसके कोई मतलब नहीं है फिलान हम को यह समझ नहीं कि पहले तो उल्क्रों को रिप्रेसे करते हैं ठीक है तो प्रोट्रॉन और नीट्रॉन इस तरिके से उसको वे याद वोगो तुम लोगो माइनस 1.6 विया प्लस 1.6 इंटु 10 पावर मैंस 19 कुलम्स को अब यह जो न्यूट्रोन होता है जिसको प्रक्रेंज होता है इसके वरिमच असान जीरो होता है अरे रे बहुद यह निव्ट्राण हाई रॉस न्यूट्रान है है न्यूट्रान है इसके बास मास की बात करो मास होता है इसका 9.1 है इस टेबल को याद रहना इस टेबल को बनाओ और इस टेबल को याद रहे हैं यह बहुत ही बहुत इंपॉर्डेंट करो फिर में तुम्हें आगे की बात explain करता हूं कि अग्शन में हम लोग का लिखते हैं कि क्या होगा सुनो अगर हम दोगों को देखना है कि बॉडी चार्ज कैसे होती तो फिल पहले बस हम लोगों को इलेक्ट्रोनिक कैसा हैं न्यूट्रल बॉर्डी कैसा है न्यूट्रल बॉड्य भॉड़्य यहां पर न्यूट्रर हैं हमारे पास बाहर 3000 ऑर्धित में गॉल गूम के बराबर होगा तो मेरे भाई वहाँ पर किस तरीके कंडिशन होगा वहाँ पर कोई भी चार्ज नहीं होगा भाई ऐसा इसलिए कि यहाँ पर जितने पॉजिटिव चार्ज थे उतने ही नेगेटिव चार्ज है दोनों ने एक दूसरे की वैल्यू को कैंसल आउट कर दिया औ पर यहाँ पर जो मास रहेगा मास रहेगा वह वह विड़ा कॉंसेंट है इसा हो जाए कुछ ऐसा हो जाए कुछ ऐसा कर कमल की ऐसा हो जाए कि एलेट्रों यहां सर निकल जाए इसका मतलब लॉस अफ इलेक्ट्रों या फिर इसको दूसरे भाष्ट मैं बोलना है डिफिशिंसी ऑफ इलेक्ट्रों बहुत जैसे विटमिन डी की डिफिशिंसी होती है वैसे यहां पर अगर एक डिफिशंसी हो जाए तो अब्यास है यहां पर एक कंडिशन क्रियेट होगा औरंवियस से बात है यहां पर एक और दो यहां पर मैंने चार भाणाया था नहीं यहां पर 1 इलेक्ट्रों कंदे freuen यहां बना देंगे क्योलेक्ट्रों यहां पर एक कंडिशन भाष्व जाने की यहां पर और रिप्याइंशें ऑचने MATTShow जिसको फिक 1, 2, 3, 4 or 1 पर पर यहाँ पर 5 हुआ पर है 5 एलेक्ट्रों लाइज यहाँ पर जब loss of electron हुआ पर जब loss of electron हुआ है तो एक condition इस तरिके के regenerate हुई जहाँ पर एक electron की कमी और यहाँ पर एक gain of electron हुआ इस करण से क्या हुआ कि बेड़ा ऐसा condition हुआ है जहाँ प्रटन एक्शेस में यहां पर यहां पर एक्शेस में है जब ऐसी आती है तब मैं बुलता हूँ कि भया हमारी जो बाडी है डैट इस पॉजिटिव चार्ज करेका कैसे कैसे करेंदगा सबर रको और यह नेगेटिव लिग चार्च बढ़ा यहां पर हमारे प्रोटवन के नंबर और इ्लेक्टॉं प्रोटॉन बढ़ गाने सही नमबर औफ उलेक्टॉन बढ़ और सेיפंद्ट है कि मास्ट क्या नम्बर ओक्रोटान से तो यहां पर कम हो र हैंपर बलतकर है यहांपर क्या हूआ कि यहां पर सुना बेरे भाई यहां पर आपर नमबरोफ प्रोटॉन जो होगा और कि प्छनों ऻोगा शुत और हमने खैंड करिया है और अगर विक्त्रावइश हमारा बढ़िया है और यहां पर मास हुआएगा इन्क्रीज मास हो जाएगा इनक्रीज़ अछेडरन आख और चेक दखर कारे अर् सब्सक्राइब बüchtमच सब्सक्राइब अब पुझाया यहां पर सब्सक्राइफार को सब्सक्राइब कि वर्यांड से यहां पर कहती हैं ऐसे यहां पर एक बार Democrats आ सकता है कि डोचे और यहां पर तो एक दिख थोड़ा सवर्दिमाघ समझ दिमाख समझ अभी अंदर बैठा हुआ है अब वह नूपलिस करके बाहर तो नहीं आएगा नया याद नूपलिस चीर करके अगर वह बाहर नहीं आएगा वह क्यों नहीं आएगा क्योंकि सोचना पूरे अटम का मास्च वह कहां पर पुरे एटम का मास कहा पर सब्सक्राइब करते हैं अगर मैंने यहां से प्रोटॉन को खीच कर यह निकाल दिया तो इसका पुरा मास का पुरगा और अगर इसके क्षा भाट बेटा इसका मास डिस्टरब हुआ तो एक्वाडिक यहां सब्सक्राइब कर एंस्टैन होती है तो यहां पर था ईसी स्क्वार कि या यह कभी तुमने देखा है जीवन में भया हमने अंशान का जब भी चहरा देखा है स्रफ यह स्क्वार ही देखा है उसके साथ तो यह बता रहा होता है कि मास इस नथिंग बट अएनरजी और अगर बेटा यहां से चीर करके बहार निकाल दिये प्रोटॉन को तो वहां पर हीरो सीमा नागा साकी हो जाएगा मतलब भाईया वहां पर न्यूक्लियर बॉंब क्रियेट हो जाएगा इतनी हाई प्रोटॉन निकालना यहां से बहुत बड़ा पाप है गई उसको कभी बाहर नहीं निकालना मतब तभाही होगी सब्सक्राइब अंदर को अंदर Index कुछे की तरह बिटा नियूट्रों कई निकलते और ये इतने आवारा का रहा है कि इतने आवारा है कि अच्छे पूर्व पिटोस साथ लेकि आएंगी अगो अपना ही जैसे दोस्त को ले आए यहां से घर वालों ने घं को लात मारके निकाल दिया वर दोस्के घर में वो रह लेगा तो नेगटिव चार्ज हो जाएगा जिसका दोस्का घर है और बहुत बच्छा था अच्छा वह चला गया हमारे पास प्रोटान न्यूटरन जैसे अच्छ बच्छे तो है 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 तो यह हमारे पॉजिटिव ली चार्ज बनाएंगे और बढ़ने के बढ़ी जाते हो और यह कुछ है बहुत लोग है इनो मय कर रहे हैं यह फिर शेयर कर रहे है और एक करो चलाओ शॉट्स चलाओ रीज़व हैं दुनिया दाइक पूरी देखते रहो कोई दिक्क्त नहीं जब पेपर आएगा तो मोयम ही करके होगे अच्छलेगा तिसने मोई में रिस्टे कीजने को ईसली सान। के ताइम तुम्हारे सान, तुम पेपर क्या होगे। घर्वाले कैसा कही तुं बोले तुम बोलगे बढ़े तुम अच्छा के पार घंजर कुछ गई जिस दिन तुम पेपर देकर कि आओ उस दिन exercise चालू करना उस दिन तुम एक्चुल marathon की प्रैक्टिस करना तो जो नी करते हैं यूट्यूब में एक दिन पहले आ करके तुमको एक्जाम के एक दिन पहले ज़स्ट आ करके बिग मैराथवन आज हम बेटा तुम्हारे साथ भागेंगे, सुबह से ले करके शाम तक पूरा चाक्टर को पढ़ेंगे, पूरा सब्जक को पढ़ेंगे, बड़ा तुम्हों अब सब्जेक को पढ़तो लोगे, ठीके पर वो मैराथवन पढ़ाई के लिए नी है, बेटा व मज़ा आकि बात करते हैं तो यह तो समझ में अब यहां पे समझना कि किस तरीके से किसी बॉड़ी को चार्ज किया जा सकता है वेज ओफ चार्जिंग इसको देटेर नहीं करनी हम लोगो बहुत अधी हुआ बात नहीं करनी पर थोड़ा सा उपर-उपर से बात कर लेते हैं व फिजिकल कॉंटाइक की बजाए बीट इसको काम करो इसको लिखा रबिंग सिधा बोलो रबिंग हड़ा इसको देख एकर हो जाते हैं एक होता है एक होता है इक होता है एक होता है यहां पर वायरलेस चार्जिंग मो जोंगें वह सिमिलत ही कूछ सिमिलाолж तो थिक यह उल्स करना यूद्टाpod किसी विए बडिको चार्ज करने के लिए अब तुम लोगो पता और होता है इंसुलेटर होता है यह स री चीज अक्रने बहुत तेजी से रब करने के कारण जो बाउटर इलेक्ट्रॉन है वह पुचूप करके या तो इस बोडी से मेरे बोडी के अंदर आ जाएगा या जैसा भी जाएगा यह तो मान के चलते हैं कि कुछ लेर के लिए कि मैं इसको से से ग्लास रॉट कर रहा हूं तो यहां पर पर ये फीवाली चीज़ा है थोड़ी तो वहां पिर बढ़ी जो है जिसके उपर पुचुक करके लेक्ट्रान आ चुका है वह बेटा कैसा और जिसके उपर से निकला है वह बैसे बस है पॉजिटिव चार्ड़ जाएगा तो फ्रिक्शन हम क्या हो रहा है किसी भी बॉडी को को चार्ज किया जा सकता है किसी भी बोड़ी को चार्ज किया जा सकता है बिड़ा हम लोगों ने बच्पन में अना स्केल पकड़ी है स्केल करके वाल में रगड़ते थे याद करो और बाल और स्केल के बीच में हम लोगा चार्ज जेनरेट करते थे फिर अपन पेपर फाड़ क्रते था सք़ से स्केल को लूटे में में स्केल के बीच में elektron अधर आधां-प्रदा तर एक बोड़ी में जाता है तो उसको बॉडडिर से जाता लुड़आ जक्रतियौ अधर बॉड़ी को लेड़ सते हूज जॉझ य हुज जाते थी बैइया तो हमोग प्रासेस होता है जिस तरीक रथधी तरीके संसरी गौणे लेकिन इस बवर्ड के अंदतर था और ओर निगटी चार्ज से से जप्रेट हो जाते हैं एक जगेए हो तरीके से कहानी होती है इंडेक्शन किया हाला कि इसको समझाना का बहुत ज्यादा समय नहीं है पर थोड़ा सा कोशिश करते हैं डाइग्रम मैं थोड़ा सा समझा दें देखो अगर यह बॉड़ी है और यहां पर मैं इस तरीके का कपड़ा लेकर करके आता हूं और इस दोरो इस तरीके से बाहर के दिखा रहे हो अंदर के नहीं दिखा रहे है वो इसके सर्फेस पर प्रेजन होता है हाला कि यह सारी बाते तुम्हों को नहीं बतानी है पर फिर में थोड़ा बादा बता देता हूं ठीक है रहे हैं और यहां से यहां फ्लो करके इसके उपर आ जाएंगे इसके उपर आज आएंगे तो इसमें चहलुत होता है कि मैं अच्छ़ से डीटियल मैं समझाता हूं लेकिन अपने को थोड़ा थोड़ा चाहता हूं कि तुमको साई चीज़े बताओं क्यूकि एक्जाम में लेकिन नहीं कर रहा लेकिन अगर उसके अंदर से कोशन आगया तुम फस जाओगे और मैं वह नहीं चाहता हूं इसलिए मैं छोटी-छोटी बातों को डिटेज में बताते चल रहा हूं कि यहां पर ट्रांसफर हो जाएंगी कंडक्शन के तो इस बादी के सब्सक्राइब के इस तरीकी से फैला हुआ है मैं यहां पर जैसे पॉजिटिव चार्ज वाली बॉडी लेकर क्या आता हूं उससे में क्या होता है यह सारे प्लस चार्ज रिपेल करते हुए एक तरफ बोडी के और सारे नेगटिव चार्ज अट्रेक करते हुए एक तरफ हो जाते हैं बहीं प्रोसेस अफ इंडेक्शन हाला कि डिटेल में नहीं समझना इसको सब्धाइब ताकि तुमको अगर कभी चार्ज पूज दे तो तुमको कर रखा है कि इसके आगे तुमको अभी ज्यादा नहीं जाना तुमारे सिलिवस में कुछ नहीं है तो अब यसे बादे की बारे मैं मैं थोड़ा से डिसकर्स कर रखा है कि इसे क्लॉथ और ग्लास रॉट को अपने जब रख करते हैं तो इस तरीके से अपन का इलेक्ट्रिक चार्ज ऐसा इसा श्युक्त होता है तो उसके अंदर से ही मैंने इस चीज़ को बना दिया ठीक है आगे देखो आगे देखो आप क्योंट सेटा बात करेंगे प्रॉपर्टीज उफ चार्ज हाना प्रापंटीज ओफ चार्ज की इस और अपड़ीये सकते हो और देख रहों कि तैल कि अगर किसी नहीं ई दिखा भी है ठीक है तो बेटा बहुत मार्क होगे रिपेल इच अधर ठीक है और विटा अन्लाइक चार्जेश अट्रैक्ट इच अधर याद रखना अच्छा एक चीज हम लोग को थोड़ा एडवांस समझने के कुशिश करें बेटा इंडक्शन का प्रोसेस पड़ लोती हो सकता है कि attract भी क universo ना पर अलाइक चारजन होते हैं और यह रुणी बात क्यों बताइक यह यह बात इसलिए कि अगर गलती बिजन場刀 अगर तो वहाँ पर याद रखना अगर तुमको यह रखना अगर तुम को यह मुझेट होगा अगर ऊपर समझने की फिला तृक टू पर के प्रॉसेज्ट के पर कारण से वहां ऐसा होता है और सुनना और सुनmarks सुनन आए हैं तुमको यह कि अंचार्जड बॉड़ी और एक चार्जड बॉड़ी है और चार्जड बॉड़ी है तो क्या इक बीच में अट्रैक्शन हो सकती है इसके अंदर भी अट्रैक्शन हो सकती है याद रखना कभी अट्रैक्शन हो सकती है और दूसरी हो सकती है तुम्हारा इंडक्शन को लेक कर सकती हैं यह हमारा पहला पॉंट यह था हमारा पहला फॉइंट दूसरा पोईंट यह बोलना है धिडा कि चारज इस इडिटिभ इन नीचर चाज इस editing in नेचर आपने बताए नहीं था कि चार्ज इसकेलर इसकेलर कॉंटिटी तो लोग ने अभी तक स्केलर और वेक्टर के बारे में नहीं पड़ा तुम सिर्फ स्केलर और वेक्टर के बारे में इंट्रोडक्शन देख चुके हो कि भी अब सिर्फ यहां पर शुक्ष नहीं होता है लेकिन वेक्टर का जो एडिशन वो अलग होता है वेक्टर का जो अलग होता है टीक है तो अब यह पर चारस इस एडिटीव इन नेचर चार्ज इस एडिटेव एन इतना को याद रखना हेट वाइस चार्ज़ इस आलवेज वी कंसुर्ट है कि सिटमी trabalh हॉ iki मे energisto यह हमेशा रहेगा ठीक है ठीक है ठीक है बेटा चार्ज के नीदर भी क्रियेटेट चार्ज नीदर भी क्रियेटेट नौर भी डिस्ट्रोइट इन एन इसलेटेट सिस्टम नहीं तुम चार्ज को बना सकते हो नहीं चार्ज को बना सकते हो जो चार्ज रहेगा वह हमेशा कैसा रहेगा यार सक रहेगा कैसा रहेगा हमेशा सबसाये मिया क्या होगी फिर उसके बारए के बार बात आती है और इस सबस्क्राइब क़्ॉंटाइब razr क्वांटाइज का मतलब क्या है विटा कि Q एकोल स्टू प्लस-mines एनी होता है प्लस-mines स्टेटिमेंट समझाओ यह क्वांटाइजिशन वाला पॉइंट हम लोको समझ नहीं है बहुत अच्छी से समझाते हैं विटा क्या मैं तुम इतनी इतनी सारी चीजि़ को इतनी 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 नचले करेंगे अब चार्ज इस कंजर रहा होगी होगी है जब बोते हैं यह चार्ज इस घंजवट चार्ज इस इसके बार में हमलों को समय माता होगा कि conservation of charge होता है हाना conservation of charge होता है चार्ज जो होता है वो हमेशा conservation log को follow करता है चार्ज नीदर भी created nor be destroyed in an isolated system कोई भी एक isolated system है यहां पर दुलाया कुछ किया इसके अभी इसके उपर externally कुछ नहीं किया है तो इसके अंदर कितना हमारे q net is always same q net is always same इसको short for calculate करें गी क्योंइट मतलब मतलब होता है तो और यह पांच है यहां पर 9 कोलम चारज है यहां पर और ईट टोवर होगा हना अगर मैं इसकी बात करूं तो तिन कॉलम धीर प्लस में 5 कुलम प्लस में कॉशन मार्क तुमारा 9 कुलम बना चाहिए तो यह 8 होगा इसको आकर के माइनस करोगी तो जो कॉशन चाहिए प्लस में कि वहाँ नहीं सब्सक्राइब के अगर रही असे समझें कोई जल्दी नहीं है यह साल और पढ लेंगे क्या दिक्कात है कि लो तनापocar काल आज की मेगाला अरे बीड़ा अगले साल अगले साल अले आ डिकते सैंने मिलसं कई तूंख सारे नाज्य हम को सब्सक्राइब अपने भीया को हम्मिशा आघी 같아 तुम बैटा तूम लो यह न द साड़ दंगी लगोगी तो अब आसी बात है निकलेकी तुम समझना चुरू करो लोगो को अब यहां पर यहां आप चार्ज इस क्वांटाइज शुश्ट बिटा-इस का मतलब होता है कि चार्ज जब भी ट्रांसफर होगा हमेशव एक पट्टिकूलर पकेट में होगा क्वांटा में होगाica चालज इस ट्रांसफर्वरट हैं ट्रसफर्ट इन इन एंटीग्र nggak multiple of integral multiple या फिर इसको लखना भीटा bracket में packet of fundamental charge , fundamental charge , और fundamental charge कौन से होगा या ऐलेक्ट्रान होगा अब व्यास ही बास है इस करण से मैं बोलता हूं Q is equals to plus minus n e . यानिकि जो charge होगा यह अगर जो charge होगा यह हमेशा n times hoga n times integral multiple integral multiple integral multiple बोली को भीआ n की value जो है 0 n की value 0 1 2 3 and so on कुछ भी हो सकती है इंटीजर्स में कुछ भी हो सकती है इंटीजर्स में और e क्या है यह चार्ज ऑन एलेक्ट्रों क्या है चार्ज और इलेक्ट्रों देट is 1.6 into 10 to the power minus 19 minus 19 फिलम्स यह होता यह यह होता यह इसका आप्ट इसका आप्ट इसका आप्ट अप्ट इसका आपके आपने है यह आप यहां पर समझ ना अगर मैं तुम को जाकर के बोलू बीटा एक काम करो अगर आंड लेकर तुम क्या लादो के बिल्कुला देंगे भिया मै अबने मैं दूकान में जा अधा अंड देना देना आधा अंड देना था घैक्क क्या है experience तुमको जा करके बोलो बिया एक काम करें एक चौथा एंडा दे कि अंडा दे को एक तिहाई एंडा दे को फ्रक्षन में नहीं है नहीं हमको कभी वहुंकि वो आधा अड़ा बीची नी सकता उसी प्रकार उसी प्रकार जब मै चार्ज हे बात कर सकता हूं दॉक्ष की निसे तॄलाख रहे हो तो या कि उसको और चार्ज को ट्रांसफर करना है तो या तो मैं उसको एक probation दूँगा याद दो 右 lektron दूँगा याद तीन इल Εक्ट्रों दूँगा यानि कि जब मैं चार्ज ठ्रांसफ़र करूंगा तो वो हमेशे integral multiple होगा of the fundamental charge that is electron करोंगे is electron नहीं तो यहां से सकता है यहां से कोशन बन सकता ऊव्याइशी number of electrons calculate करो वाले कोशन बनते हैं तो तुम लोग के पास से famous question होगा कि कि एक कुलम charge में कितने number of electrons होती है उसको निकाल के बताओ एक कुलम charge में कितने number of electrons होती है यहाण हर बुक में रख्खा इच लिए कि ऊपना है ठोछे से बात कि यहां पर दो आ gleich कर लेना मैं उम्मीद करते हैं कि तुम लोग को यहां पर यह पता होगा कि किस तरीके से करना है किस तरीखे से करना है को टुमलोग को दे दे法 ठीक है find find number of charge number of charge in in sorry number of not charge number of electrons number of electrons in one column charge एक कुलम चार्ज के अंदर कितने number of electrons होते हैं यह बता देना और अगर तुमको अच्छे लेवल का कोईशन करना है तो मैं बता रहो find number of electrons find number of electrons in five kilograms of five kilograms of electron का मास दे दिया है अभी हापर चार्ज तुम बताना चार्ज तुम बताना ठीक है यह हूंबग के तुमरा यह दो कुशन नहीं करूंगा और आगे बढ़ जाओंगा अभिएस यह बात है कोशन कराओंगा और कप करांगा एक सेपरेट कुश्चिंट के लिए एक कोशन सीरीज लाएंगे तुमारे लिए प्रस्टेश करेंगे सब्सक्राइब करेंगे सारे सब्सक्राइब करेंगे तो सब्सक्राइब करेंगे तो और मैंने लिखा दिया था चार्ज इन्वेरियंट का क्या मतलब होता है कि जो चार्ज होता है चार्ज होता है तुम अगर तुमको एजाम में लिखना पड़े तो बेसिकली उसका मीनिंग होता है कि चार्ज जो है वह स्पीड ऑफ दा बॉड़ी पर डिपेंड नहीं करता स्पीड ऑफ दा बॉड़ी और फ्रेम ऑफ रेस्पेंड नहीं करता हाला कि अगर तुम लोग को समझना चाहते हो तो समझ लोग कोई दिक्कत नहीं है चार्ज इस इन्वेरियंट हाला कि मुझे पढ़ाना नहीं चाहिए इस चीज को लेकिन आप तुम लोग हो बच्चे हो हो लेकिन चीजे पता होने चाहिए है हाला कि पता होनी चाहिए हुआ कैसे होता सुक कि मास एक Also uyह ऑगर यह रखा है तो इससका मैं रेस्ट मास के ताम एम नट बोलता हुँ है क्लासिकल participants देख हो मैं स्कोभ मुव करता हूँ वी वेलासिटी सी तो गलासिकल physics देख़ों क्यों से वह बहुत जादा कम होती है तो तुम लोगों ने ठोड़ी सी पीं इवन में आगे की चीछे सीखी होगी कभी कुछ से देखा होगा तो तुम लोंको ये बात पता होगी जब light speed कोई object मुव करती है तो मास चेंज हो जाता है या फिर light speed के आसपा से में मुव करांगा और यहां पहलों कि विलासिटी आलमोस्ट अलमोस्ट एकोल मेरे किसके है व्लेज के महीं मेरे किस्के लाइट स्पीड कि लुटे यह यहां पर जो मासीटी यह होती है देट टिस लिएरली इंफिनिटी जब वेलॉसिटी पर खो और M0 की वाथ है जो रेस्ट पास होगा वर रेस्ट मौसी रहेगा पर जो M की वाल्यों है यह कैसे होता है बिसीकली बिड़ा एक फॉर्मुला होता है हाना M is equals to root under M0 अच्छा मिसको नहीं तुम लोगो पूरा पॉर्मुला हाला की बता सकता हूं लेकिन रहने दो रहने दो रहने दो रहने दो रहने दो मैं बोट रहने दो ठीक है फिल भी चले देखने देखे लो मास इकोईस टू होना M0 अपॉन में सब्सक्राइब करना होता है तो रेस्ट मास से डिवाइड करते हैं इस पूरे एक्वेशन को और यह कैसे निकलते आता है और रिलेटिवीटियो वाली बात है यह तुम्हारे बिल्कुल सिलेबस के उपर है तुमको पढ़ना ही नहीं है तो यहां पर बेटा क्या होता है वी स्कूर मदब तुम्हारी वेलासिटी और यहां पर नीचे से डिवाइड करते हैं तो आंसर क्या आता है अरे बहुत रहा हूं कि बेटा फाइफ को मांगे जल फाइफ को डिवाइड करते जीरो से आंसर क्या आएगा बहुत सारे लोग कल्यान तक्रिकिसे बोलिए जीरो आएगा और मैं थपड़ मार दूँए बेटा क्योंकि मैच में किस व्यक्ति ने कह दिया कि जीरो से तुम को व Дोस से सकता है और अगर दूसरे बाशनाइं बोलना चाहों तो इसको इनफिनीटी बोल दे जाएगा अगर-light-speed से किसी body को travel कर रहोगे तो वहाँ पी उसका mass, not defined हो जाएगा पर तुम ऐसे समझने के लिए कि वहाँ पी उसका mass infinite हो जाएगा Mass, infinite हो जाएगा that is practically not possible to achieve practically not possible to achieve मैं इस बारे में बात नहीं करेंगे हमको बात करें दिवी million जिस तरीके से बिढूगरू हुग तो मेरा चीज हो जाएगा तो मेरा वेरेंट कवगया वो डपनटेटी वह दिरा रहा है किसी चीज पर पर मेरा यह बात तुम लोगो पता होनी चाहिए तो बता गिया चार्ज होता है यह निकि चार्ज इस चार्ज इस इंडिपेंदट ऑफ इन डी वेंदेंट ऑफ इन पेंदेंट ऑफ इन फिरेंड ऑफ पेंदेंट ऑफ स्पीड या फिर वलासीटी बोल देना कि और तो अंद फ्रेम ऑफ रेफ्रेंज लिए ईसली है तो chyba मैं आजाएग और पर सभर ईतना ही पढ़ना था मैने थारो Lambiay इसका प्धाइन से थ annex time लगão पालिए अजिदना बताया है अगर चेंटर अच्छा टरॉं वहां पर बैठास पनको अच्छी governs मिलिए बहुत होता सते है वह इसका needs विल्टा Фढश्यां को पूरी understanding नहीं और अगर हो गई है तो अच्छी बात नहीं होई है लिकता है तो हो गई ओगी है अब आगे यह बात करते हैं और मैंने बैसिक बेसिक बताने में पहुत जादा दराइम लिया अब जादा पर समझेंगे यहां तक वे करना था तुम लोगा जो को समझाना था explain करना था वह मैंने explain कर दिया अब कहानी करेंगे अब कहानी करेंट करेंगे और आगे बढ़ते चलेंगे जैसे जैसा कहानी करेंगे हम आगे बढ़ते जाएंगे और समझते जाएंगे ठीक है अब आगे बढ़ते हैं और अब बात करे मैं जब चार्ज फ्लो करेगा चार्ज फ्लो करेगा तो इसको करेंगे इतनी असान सी चीज मिसवा ना किसी भी चीज कि फ्लो को बताथ है फ्लो को काट लो जब यहां से कितना पानी में इस ei Prince कि यहां कितने कितने पानी मैं लहरे में कितना पानी यहां से पिनीथ टाइम है चैसे को का अगर कहीं पर रेट समझना पर यूनिट टाइम क्या बोला rate of rate of flow of water पानी के बहाव को देखना है अब रेट बोल दिया यानि कि इसको किस तरीके से निकालेंगा अगर हम करेंट वाटर करें तो यहां पर कितना वाटर फ्लोन हुआ अपड़ फ्लोन अपोजमी तक बताएगा अगर अगर ऑनने कितना पानी प्लोग हुआ उसको निकालना है तो बेसिकल पर प्लोग इस फ्लो ऑफ चार्ज सिंपल तो इसका definition लिखो पहले सिद्धे सिद्धा definition लिखो definition definition the rate of rate of flow of charge rate of flow of charge is known as electrical यह हो गया हमारे एक definition अगर तुम चाहते हो कि भी आमको थोड़ा बड़ा लिखना है तो इसको लिखो the amount of the amount of charge amount of charge passing through passing through any cross section area याद रखना यहां पर बहुत दो क्या करते हैं एक particular unit cross section area लिख देता है unit cross section की नहीं किसी भी cross section से pass हो सकता है किसी cross section से हो सकता है तो any cross section area पर unit time अब इसी को देखो short करके हमने लिख दिया वह यह कि rate of flow of charge rate of flow of charge amount of charge passing through any cross section area और unit time अगर तुमको electric current के बारे में एक्जाम में लिखने आ जाए तो पहले तो तुमको बड़ा definition लिखनी है फिर इस तरीके से चित्र बना दिया ना यह एक हमने conductor दिखा दिया और इस conductor के अंदर हम इस तरीके से electron को flow दिखा रहे हैं अब और सिवाथ है electron ही flow करेगा proton तो flow करें सकता फ्लो कॉन करेगा या electron flow करेगा अब हम electron के flow को दिखा रहे हैं अब इस particular cross section area यह जो है इसका जो opening है इसको अपन बोलेंगे cross section area अब यहां से जितना number of electrons जितने number of electrons है जितना number of charge तुम बोल दो जार जितना number of charge यहां से flow करेगा उतना ही हमारा क्या होगा current होगा अब इसको इलेक्रिक चार्ज की सारी कहानी पहले लिख लेते हैं फिर अपना आएंगे उसके उपर तो यहां पर इस रे आपर हैस्टेग लगाने चालू कर दो ना इस रिप्रेजेंटेट बैप रिप्रेजेंटेट बैए आई डिया नॉट स्मॉल आई बाइडवे सब्सक्राइब यहांप में बोलना है कि इट इस ऐस के लिटीड कॉंटिटी इस के बार में याद रखनी है ये इलेक्ट्र करेंट पर में हम लोग याद को याद रखनी है यह मिए याद रखना बड़न फोट फुफ याप फिलो फ्लोव एलेक्ट्राँट्स तो यह दिस डिसटन हमारा चंट रहा होगा उसके अपोजितै डिरेक्शन faithful करेंगे धर व्लो कर रहे SI लेकिन बड़े बजूर्ग थे हमारे थोड़े से समझ गए अब उनको क्या है हमको कुछ को कुछ कहना है अब भुजरुत कह गए है कि हमेशा इसी तरफ मानना है हम को क्या Convention मानना है कि हमारा करेंट जो है इलेक्ट्रॉन के अपोजिट डिरेक्शन में बैठता है क्योंकि देखो हमारे कैसे बड़े बुजुरूफ जो थे ना उनको बेसिकली यह थिया भईया हम जो बुरे आदमी ना बुरो आदमी उनके डिरेक्शन का अभी फॉलो ही नहीं करेंगे अब इलेक्ट् बलना है कि हमारा जो इलेक्ट्रिक करेंट है फ्लो कर रहा है यानि कि अपोजिट्ट्व फ्लो फ्लो करेंगा प्रोट्रॉन तो फ्लो करता नहीं है बिल्कुल सहीं बात है बिल्कुल सहीं बात है कि हमारा इलेक्ट्रॉन इधर किदर फ्लो कर रहा है तो हम मानते हैं हम ऐसा मानते हैं कि positive charge बेटा इधर जा रहा है अगर बुराई इधर आ रही है negative इधर आ रहा है तो positive उधर जा रहा है ऐसा हम मानते हैं और उसी के direction में किसको मानते हैं current को मानते हैं अगर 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 बजूर्गों कि बात इसे टाल नहीं सकते थीख तो बड़े बजूर्गों ने कहा है तो मान लिया यानिक इलेक्ट्रिक करेंड अब हम लोगो देखना है इसके आगे का चीज है अब आगे की बात करते हैं आगे की बात करते हैं फटा फट से ठीक है बहुत डिस्टेबेंस हो जाता है इसको हटाओ तुम्हारे में तो continuous चलना चाहिए हम यहां पर क्या कर रहा है हटा करके आगे किसे लिख रहे हैं तुम्हारे में तो आगे आगे तुमको जब आंसर लिखोगे तो भी इसको सीधा सब्सक्राइब को मैं था मैं टिकली मैं समझें यहां का मतलब है हमने बोला की इलेक्ट्रिक करेंट इलेक्टरिक करेंट इस फ्लो आफ चार्ज लो आफ चार्ज तो यानि कि चार्ज अपॉन में पर यूनित टाइम इसको बैटा अगर हमाना मैथमेटिक लेद अच्छे से लिखना है तो लिखेंगे आई इस इकोई टू क्यू अपॉन टी और यह है तुम्हारा फॉर्मुला पूस् tyre इतने असान-असान फॉर्मॉले में अगर नहीं में बनंते शरम कống की बात है आई अगरैसे असान-असान से फॉर्मूले में सफो मह नहीं नहीं किसμ सिर्थ ना गएसे हम या मनेंबर हॉ और हम यह जानते हैं कि Q बराबर N E होवे है क्यों बराबर N E होवे है हाँ या ना अब इसको पुट कर दो तो भीया I is equals to N E by T हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा भीया तो यही तो number of electron है यही तो number of electron है वेर वेर एकी वैल्यू 1.6 into 10 to the power-19 coulomb's रखनी है 1.6 into 10 to the power-19 coulomb's रखनी है क्या है यहां पर negative नहीं रखेंगे ऐसा क्योंकि जब यहां पर negative रखो कि पुराइब यहां पर जो है system जो है थोड़ा सा आउपर नीज़े हो जाता है negative मत रखो को वो ओ ट्रमेंटिक ली बैलेंस लिएगा वो ट्रमेंटिक लिएंगे वाली रखना है यह बाकि तोंको अपल आज जिया टिया अब इसके दो नहीं ने बना दिया बना दिया और एक अब लोग बात करेंगे अभाउट यूनित लिए हमने लिए अब इसके बात करते हैं यूनिट की अप्फूली सब चीज दिख रहा हो और सोड़े से स्पीड से पकड़े से बिटा कोई बहुत बड़ा चैप्टर्स है नहीं तो में लोगों पढ़ा देंगे इदम फटा-फट से और हो गया हम यूनिट ऑफ और और यू लोगों बता होगा MPR क्या बोलते हैं MPR इसको दिखाते हैं capital A से किस तरीके से निकालते हैं इसको नियांदेना अगर तुमको पता है कि आई का जो यूनिट होगा यहां पर कुलम्स रखोगे और यहां पर बेटा क्या रखोगे सेकेंड रखोगे यह किसका ऐसा यूनिट ह है ऐसा यूनिट ऑफ चार्ज है ऐसा यूनिट है और यह अगर यहां पर यह लिखा है इसका मतलब यह एंपीर है वन एम्पियर इकूल्स टू वन कुलम्स पर सेकेंड वन कुलम्स पर सेकेंड और यह जो है यही क्या है ऐसा यूव्ट है इस ईक्टिकलर नाम दिया गया है जिसको बोलते हैं एंपियर अगर चाह ग आंपिया तुमच यहा grounds ल MICHAEL समान करने लिए कि लिए कि अगर चाहतो इस होना चाहिए तुमको smaller units समझ लो smaller units तुमको और कुछ यहाँ पर cg s uj sasak देखने के ज़रत नहीं है फिलाल ठीक है अगर numerical जो तुम लोगो देखने को मिलता है that is the micro ampere और एक देखने को मिलता तुमको यह होता है milli ampere इसको यह मैइनस 3 मतलब 10 की पावर मैनस 3 consistency इंपियर है अब भहाया यह मैब कर निकावधा हुआ है कितना है 10 की पावर मैंनस 6 यहां पर यहां पर अगर कुसी को यह पता हो इसको अटा देते हैं है थोड़े दिर के लिए कुछ शनों के ली तो वन आंपय सेफीर्ब नहीं सट्रीटिय Everything असवे सबस्सक्राइब होता है उसटेरवन सेफिन में बहुत है क्वा सब्सक्राइब अंक शेमिन हThe Тем light एंब क्रीड इद कroसे क्षिन अव्सें लिए सेकन्ड वन सेकर्ड गॉलता चाहिए एक कुलम चार जगर कि खुर्सेक्शन एडिया सी एक सेकंड है तो वहां प्रुट पास हो रहा होगा उसको मैं बुलूंगो बेटा वचाहिए फिर्ट वन एंस्टूमेंट कौन से यूज से यूज राइए कि अन्स्ट्रूम्ट इंस्ट्रूमेंट यूज्ट यहां भी कोशन आए यूज्ट टू मेजर करेंट मेजर करेंट इंस्ट्रूमेंट यूज्ट टू मेजर करेंट विया हम लोगों करेंट को मेजर करना है करेंट को हम लोगों को मेजर करना है बहुत हला होता है पीछे थोड़ा उसके लिए हम श कौन सा मीटर एक मीटर करते हैं नोट कर लो तरीके से रीड रैण डेखते हैं उसके बाध करेंगे तो यह टावर से चीजर इंस्रामेन्ट कान सा इसे रहां ओद भाथ करते हैं इंग भर लेता हुए एक भरना पड़ीगा ठीक अवर दौकर दो अब बात करते अधी को करेंट क कियासे किया जाता है तो देख लिया in którą है कि अगर अब समझेंगे कि हाओ डू कनेक्ट करना है इन सीरीज और पैरलेल क्या होता है देखो मैं जब तुम को इसके बाद वाला टॉपिक है इसके बाद आता है उसको अश्चाहिए उसको तुम को सीरीज और पैरलल वाला कंफूजन मैं तुम लोगो वहापे क्लियर कर दूगा लगाना पैरलल मतलब उसके उपर लगाना इन सपनेक्ट करना है वह बहुत असान यह जैसे हम स्केल रीट करते है वैसा ही अमेटर कभी ले लेंगे काईसा लेंगा भीए उटे देखो अगर इसकेल है इसकेल है एक दो तीन चार पांच इस तरिके हैं नहीं रहता विल्कुल रहता है यानि कि मैं बोलू बाद तो एक इसके अंदर मेरे यह पांच दिविजन से एक के अंदर मेरे कितने हैं मान के चलते हैं पांच दिविजन के अंदर कुछ भी हो सकता ना किसी तरह के लो सकता अब यह बडा वाला जो है यह मुझे बताएगा कि इसका 1 cm है यह एक 70 है बोल सकते हैं और एक जैपिजन होते हूं कि एक टिविजन की सब्सक्राइब कितनी तो इसकी वैल्यो उस is 0.1 cm अगर इसे scale की बात करते तो इसे scale की बात करते तो इसको एक division कहते हैं इसके अंदर में जो एक डंडी दिख रही है इसका नंबर एक division है इस पुरे इसको एक तुम जोगे कि यहां से यहां तक अगर मान के चलो बटा की एक एक अमीटर की लिए एक के लिए एक अपियर की लिए गकितने दिविजन से तो एक division की वैलव बताएगी एक division की जो वैलू होगी और यानि की एक दिविजन 0.1 एंपियर बताएगा और जब क्या बोलते हैं कौन से डिविजन पे मेरा हाना बेसिकली वैल्यू जो है निकल करके आ रहा है एक डिविजन की वैल्यू निकालो मल्टिप्लाइबर नंबर ऑफ डिविजन अगर तुमको मैथमेटिकली ही जाना है तो क्या करना इसमें कि फाइंड फाइंड वैल्यू ऑफ वन डिविजन की फिर उसके बात क्या करना है अब हानौ मल्टिप्लाइब अ मल्टिप्लाइब ड वैल्डू के विड़ ट कि नंबर ओफ डिविजन या फिर अपने टरू मैं के चलू मेरा क्या बोलते हैं किसी जगें पर आया है जहां फि तो इस तरीकिंगे सब्याव क्या करूँगा, अमीटर को क्या करूँगा, रीड करूँगा, अब हम लोग इलेक्ट्रिक करेंट के बारे में सबस्ते हैं कि पैदा कैसे हुई, अब होफ़ूली यहां अमीटर अमीटर तक कहीं पर किसी को कोई समस्या, कोई दिक्कत या कोई सारे डाउट को क्लियर कर देंगे तो महां पर पूछ सकते हो ठीक है विया और बहुत साथ तगड़े-तगड़े मतरियल मिलते हैं पहला तो तुमको मिलेगा इसका चैप्टर का नोट उसके बाद तुमको मिलेगा वहां पर प्रैक्टिशीट और इस सब्सक्राइब कर लिए सब्सक्राइब करें तुम लोगों क्या होते हैं कॉन्टाक्ट कर सकूँ चलो यह समझ में आया है अब हम लोगों संझाओ कि कहानी हो क्या रही है सुनों यह है कंड़क्टर बास का तो नहीं है ना यह कंड़क्टर का मतलब है जो कंड़क्ट करता है किसको electricity को कंड़क्ट जो है वह वह कंड़क्टर electricity को कंड़क्ट करता है अब एक इंसलेटर में खास बात में तुम लोगों बताना चाहूंगा कि जो कंड़क्टर होता है उसके पास एक फ्रीबी इलेक्ट्राउन्स होते हैं जो इंसलेटर होते हैं यार प्री एलेक्ट्राउन्स नहीं होती मैं देरे एक मेरा क्या है एक इनके ल्यांदर क्या कंडिशन होतीस है जहां से समझ आओ लेकिन इसके प्लस मयनस प्लस माइनस अब इसके अंदर के प्लस माइनस हैं यह कैसे बॉंड होते हैं लूजली बॉंड मतलब इनका जो प्रेम है इनके बीच का जो रिष्टा है काफी कमजोर है प्पच से निकल जाएंगे लेकिन इसके जू क्रिश्टा है इसको नहीं कि तैडले थाइटलीबॉंड को have Um battle यहाँ हमारे तरीखे सा समझो तो conductor अधिक्रोंज कोटेएं वो होती बेवाफा होती और हमारे जो इनिसलेटर जोटे लॉयलियल लोयल बोले इमानदार लॉयल il यहां पर जैसा ही मैं कोई चार्ज को लेकर क्या हूंगा पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज इसके अंदर के सारे चार्ज में बता रहा हूं धीली ढाले हैं तुरंत देखते ही जिन लोग को पसंद आएगा फट से इधर आ जाएंगे और जिन लोग को पसंद नहीं है कौन से देखने लाइक चीज है हम पीछे आड़ जाते हैं और जी लड़किया है आगया जाते हैं लड़किया मतलब आस समझ गया है समझ गया तो इस सारे नेगेटिव चार्ज उपर की तरफ आ जाते हैं अब इंसुलेटर की बाद करो बिटा मैं यहां पर लेकर क्या होते हैं येस और नुव रहे हैं अभी उनका कोई ठीकाना नहीं है कोई ठीकाना नहीं है यह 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 है इस वक्त इस तरीके के बच्चे है जय क्लास में फ्री पीरेट के समय पर हो दें यह चुटी के तरीके बच्चे जो पाए जाते हैं गंटी बच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च हैं तो कहीं पभी करते रहेंगे और इस करन से क्या होता है कोई कोई दूसरे को कर देते हैं को इधर फ्लो किया कर रहा तो यहां पर उवराल मुवमेंट है वो क्या हो जाएगा एक दूसरे के साथ एक दूसरे के साथ कैंसल हो जाएगा अब ऐसे के कंडिशार में हमको जरुरत है एक प्टी टीचर की किषकी एक प्टीट चराकर क्या करेंगे देंद यह प्लास और यह मैस और यहां पर एक सेल यह बैटरी लगा दूँगा तो यहां पर एक पोटेंशल क्या भागेंगे किस डिरक्षिन में भागेंगे सारे के सारे बया पोजिटिव चार्ज की तरफ भागेंगे तो करेंट का फ्रोग कि इभर होगा पलिए सका पोजिटinky पॉजिटिव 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 टूवट्स पॉजिटिव त्रम नेगर्टिव to positive from negative to positive और यहां पर लेक्टेर अ्ल्समास्त oh पीटेशर पीटीचर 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 आएंगे सता सत लगाएंगे एक बार सीटी बजाएंगे सारीका स्टेटी लाइन से भागें बताईए अब पीटीचर आये और और सीटी बजाई और से थिञगät तो सारे के सारे बच्चे हाँ है यह चीट्र इसका क्या हो रहा है क्योंकि यक्ट्रॉयर दिरेक्शन में था MRS थो इसके प्ट्रॉर टार ना पर गईा या तो मुझे वहां पे पोटेंशल इए प्रेंश' क्रिएट करना पड़ेगा अभी पोटेंशिल डिफ्रेंस की कहानी क्या है विटा कुछ देर में समझेंगे पर पहले एक पर ने लेक्रिक सर्कुट क्या होता है उसको समझ लेते हैं तो कि एलेक्रिक सर्कुट एक बार समझ में आ जाए तभी हम लोग आगे कि चीज समझ लिए यह मुणना भाई और सर्कुट वाले सर्कुट नहीं है समझें सर्कुट यह है एलेक्रिक सर्कुट कौन सर्कुट इलेक्रिक सर्कुट अब इलेक्रिक सर्कुट में क्या होता बटा कुछ नहीं एक सोर्स आफ एनरजी चाहिए एक बल्व चाहिए और एक continuous path having having a source of energy having a source of energy source of energy क्या होती है यह सेल या बैटरी सेल या फिर बैटरी ठीक है और डिवाइस डिवाइस हो सकता है component अखर लोग बनाने की सकता है यहां पर बेटरी बना जो चोकी ऑना एक यहां बब वदश कर दो नौ यहन पर यह वापस से इसके वायर बना दो यहां पर यह ПОक्र है तो करेंट इस direction से flow करेगा और इस direction पर वापस आएगा और यहां पर यह बद प्लिप क्या से कर जाएगा गलो कर जाएगा एक सिंपल वर्जन बनाने की कोशिश कर रहे हैं सिंपल वर्जन बना रहे हैं की कोशिश कर रहे हैं एक आम पहले open और टो तरीके के होंगे that is first is open open और दूसरा होगा बेडा closed open or closed open circuit closed circuit अगर open circuit है तो तो will be no flow there is no flow of current there is no flow of current and यहाँ पर क्या होगा flow of current flow of current एक काम करना पीटा नोट से जो है अच्छे से इसके definition definition लिख लिख लिए को यहाँ वो नहीं है बहुत बड़ी चीज नहीं है ठीक है चलो यहाँ बनाओ फटाफटी अब यहाँ पर अब बनाओ बनाओ दो और इस CIRCUIT को ऐसा open रख दूँ इस circuit को मैसरण दूब open यानिकि मेरा switch off condition है open को बोलते है switch off condition अभी मेरा switch off condition है यहनि कि हमारा circuit क्या complete नहीं है अगर सर्केट complete नहीं है तो electric current flow ही कि नहीं कर पाएगा इंहां आय यहाँ सेसी करेंगा यहां पिए रच yapıyorsun को तिक है वह पूचे गहां तो आगे नहीं जा सकता है लेकिन भख takes circuit is क्लोजेसिट रास्ता हमने कम्लेट कर दिया हैं जो सृच है वे वे ये वाला सिच ने इसी कराम कोई बनाता निया आज की जमाने में एक साथ सूल आए उपर और नीच आण ऑर एक ट्रोंग दाट वाला ठेक है उसमें चाइब ऑपन दिखाना तो खाली ब्रैकेट एककां करो यह हो गया हुआ थे हटूआ बाटन बंध्र है और यह है स्विच ऑन सुछ यह होगा स्विच अ थीच अ यह तुमेरे वरक्रिक्षण होगी पहूंगी तो न हृद прямо करें ऩी तोmma बना करके दिखा दूँगा कौन-कौन से होते हैं तो फटा-फट से इसको नोट करो यह सर्कृट क्या होता है इसके पास एक सोर्स ऑफ एनर्जी और डिवाइस चाहिए बटा सोर्स ऑफ एनर्जी डैट इस लाइक बैटरी और जिवाइस यानिकी जैसे की बल तो लोगों करन प्रहेंगे इलेक्ट्रिक पोटेंशल क्या होता है बहिआ देखो क्या है कि अगर कोई चार्ज है मांगे चलें प्लस क्यों चार्ज Henceников म्लोको बहुते हैं इसको खिलेक्त्रीक फीर्ड नंण ऒगर एक खरणने इसका जहाँ पर और कोई और अंडर तो लोगर्वणर करता है तो उसके ऊपर या तो मे essence लगेगा और यह को फील होगा सिम्पल सी बात है इलेक्टress фील क्या है इलाका है बीटा क्या है इलाका है किसका इलाका है चार्ज का इलाका इस चार्ज के इलाके मैं मान के चलो मैं क्यू च्यॉ trending पर रखता हूं तो क्या करेगा यह जो positive Q है उस Q को अपने से opposite direction में धके लेगा क्या करेगा धके लेगा क्या एक F force लगाएगा बिल्कुल लगाएगा तो यह क्या कर रहा है प्लस Q चार्ज इस वाले Q चार्ज को धके रहा है तुम हरे घर में कोई गूणड़ गुणड़ ने महमान मेहमान है तो तुम क्या करोगे उसक ऑब भगो भगो हमारा घर है ऐसे कैसे कैसे घ्र होगे यहां लोग से समझते सकते हैं इसमें कोई और कुट्ता अगर entry मार लेगा दोड़ा दोड़ा के मारेंगे इसको दोड़ा दोड़ा के मारेंगे उसी प्रकार से यह जो प्लस क्यू चार्ज है इसका जो लाका है इसको हम कहते हैं एलेक्ट्रिक फील इसको बूस अब तक बहुताएब और इस इलेक्ट्रिक फील में आगर कोई चार्ज अगर एंट्री मारता है तो इसको एक जोर जाद धक्का खाना पड़ेगा जिसको अम लोग क्या कहेंगे भाया हम लोग कहेंगे आम भी पॉर्स अ रिपल्शन ठीक है यह बैसिकली कुल्म लगा शार्ण से लगता है कुलंब लग वाला फोर्स लगता अभी लेक्रिक फीड़ का फॉर्मुला वर्मुला तुम लोग कुछ है नी ठीक फिल एक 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 डेफिनेशन लेक लेते हैं इलेक्रिक फीड का क्या लिखेंगे भी या इट इस रीजिन और स्पेस अराउंड स्पेस अराउंड चार्च अन्डर या फिर विदिन विच विदिन विच इट्स इंफ्लूएंस स seguinte रेटर का इसको ऌफ्लूूएंस को यां सोब्र या तो धो फिक video या अपने तरफ कर ने की कोशिश करेंगा यहाँ विशा क्या अधको दर मानता हूं कि एहं पर पोजितिव चार्ज लेकार आपन समझते है न यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह बहुत ही चोटी यहनुक्ट कीज यह इसको बोलता है Q-naught बनाएगे तो बीटा Plus Q के लिए क्या होगा Plus Q के लिए बेटा बाहर की तरफ होगा रेडियली आउट वाट वोता है गसे और माइनस क्यों वहा तो रेडियली इनवर्ट होता है मिन एंदर में कोई वेक्टर क्वांटिटी यह आजाए अगर यहांपर तुमारे फॉर्मुले के अंदर में कोई वेक्टर पॉंटिटी आजाए अगर कोई हाना तुमारे formula के अंदर vector quantity आ जाए तो यह वाले quantity भी हमेशे वेक्टर होगा और अगर यहाँ पर scalar quantities है तो अब यहाँ पर जो formula आएगा वो भी कैसा होगा बेटा स्केलर होगा अभी जैसे कि अपने बोला था जो आई है यह कैसा है स्केलर बताओ कैसे बनाया है वह क्योंकि इसके फॉर्मिले में q by t आता है और दोनों ही चीज़ स्केलर से है अगरी दोनों ही स्केलर है तो अब यहाँ पर हम लोगों ने बला कि भी यह एक्ट्रिक फीड ज इसको क्या कहते है इलेक्ट्रिक फील्ड कहते है और मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स बता दी इलेक्ट्रिक फील्ड को दर्शाने के लिए कि यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड इतनी है यहाँ पर उतनी है यह दिखाने के लिए हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड लाइ है अब मैं चाहता हूँ कि मैं इस चार्ज को इस पॉइंट तक ले आऊं इस पॉइंट का नाम ले देते हैं इस पॉइंट का नाम ले देते हैं इंफिनिटी से चार्ज को उठा करके उसको ले करके इस पॉइंट तक लाना चाहता हूं तो बुझा मुझे क्या करना पड़ेगा उसको work done करना अब औप सी बात है ङांग अधरिया इसके उपर लग रहा है तो मुझे इसको करने में वर्क लेन करना पढ़ेगा मुझे खुद को और फ्रस्न लगाना पढ़ेगा अगर इधर की तरफ लगा ईत्रफ सकते हुए मोच्षित पॉइंटिक सब्सक्रे टोघे आखका से देफाइन करते हम यह बता रहा था यह पॉटेंशिल के सी हम किसे के सर्क्च नगेकर टी पोटेंशिल की या होती है एंग दा वर्क-डन-टु ब्रींग टु बंचू ब्रींग इंसाइड दा इलेक्ट्रिक फिल्ड इंसाइड गिलिक्ट्रिक फिल्ड समझ जाने एलेक्ट्रिक फिल्ड को मैं यह और उसके उपर में यह एरॉ लगा करके दिखा रहा हूं यानिकि अब वर्क देन टू ब्रिंग यूनिट पोजिटिव चाज फ्रम इन्फिनिटी तो अप पोटेंशियल अगर तुम्हों को कहीं कहीं याद हो तो पोटेंशियल एनर्जी नाम तुम्हों सुनाओगा यह पोटेंशियल एनर्जी क्या होती थी अब पोटेंशियल एनर्जी इस एन एनर्जी ड्यू टू कंपोजिशन ड्यू टू कंफिगरेशन और पोजिशन ऑफ करके इस particular height पर लेकर गए गया तो इसके उपर मैंने कुछ ना कुछ work done किया था और work done क्या हो गया इसके अंदर store हो गया इसके अंदर क्या हो गया store हो गया अब यह जब store हो जाता है इसी stored energy को अपन क्या बोलते है जो यह work done जो store हुआ है उसी को हम लोगो क्या बोलते है potential energy कहते तो यहां पर जब मैं वहां से लेकर कि यहां तक लेकर क्या हूं तो अब यह वर्क ड़न इस पॉइंट के अंदर इस पूरे पॉइंट के अंदर उस चार्ज के अंदर स्टोर हो जाएगी और उसको मैं कहता हूँ इलेक्टरिक पुटेंश़ उसको क्या को जाता हूँ बिठा इलेक्टरिक पॉटेंशव के विया अफ्राइब होता है ये यह अटेफ यह और दोस्तでも आंकला आन US मैं जोटेंशल ॏ इ delegस्ников कायी गया अद्दक जुल्ती से बहुकि यह सोचना वह यह या रिया लिटग यह क्या डिफाइंड होता है एक्ट्रिक पोटेंशल डिफेंज लेकिन अगर हम यह बताएं कि इस पॉइंट पर पर प्रटिसमें पोटेंशल इसका पोटेंचल और इसका पोटेंशल आया कहा से तो उसके लिए वाट करता है पमें एक कांट्सक्ट है नहीं नहीं कर अगा अग्छिस्ट्र इसके बारे में बात करेंगे पर पहले पन फढ़ा फट से जो को लिख लेते हैं ठीक है इस चीज को नोट करो फटाफट से क्या मैं तुम्हारे सामने साट हूं मैं एक सब्सक्राइब करो और स्क्रीन शॉट ले लू छलो ओप्फुली तुम लोगों ने नोट कर लिया होगा अब यह एलेक्ट्रिक फीड वाली कहानी को खटा करके हम बागी कहानियों को लिखना शुरू कर देते हैं तब तक मैं क्या करता हूं उधर पोटेंशल वाले को छोड़ देता हूं ताकि तुम लोग इसको डेफिनेशन को रीड कर सको और कुछ कहानी उधर ही भी लिख देते हैं ताकि हम लोग को समझ में आ जाए चलिए यह कहानी तो गई वर्क वाली कहानी तो यहां से हमको डेफिनेशन क्या दिखना था भी यहां दवर्डन तो ब्रिंग उनिट पोजिटिव चाइज फ्रम इंफिनिटीव पॉइंट इंसड़ एलेक्र फील इस नोन असले पोटेंशल इस रिप्रेजेंटेट बाई है एसा युनिट एसा यू निकालते हैं पहले हैं बीस्स को डिनोट करते हैं और कहते का है बिया कियो स jerk करते हैं आए इसवी उनिट स Unity रहे हो तो आई सी यूनिट क्या आएगा इसका valeuld नंप वल्ट बोले तो व व बोले तो व बोले तो व लेकिन इसको अगर आपने अपने इसको पूरे चीज को अगर मैं यहां पर इसको इसको कर रहा हूं ठीक है वर्क डाल हना और ब्रिंगिंग चार्ज यूड़ पोजिटिव चार्ज फ्रम इंफिनिटी टू दा पॉइंट इनसाइड इलेक्रिक यह था यहां पर इसका ऐसा यूड़ मुझे करना पड़ेगा तो अब वैसी बात है हना वी का तो वी ही रहने दो वी का तो वी ही रहने द और यह क्या होता है coolems इसका मतला है यह को रहूआ जूब पर कुलम जूब पर कुलम जूब धिफाय वन वोल्ल्टफ डिफाय वन वोल्ट रा फिफाय वन थेमे तो अगर वन वोल्टको described क्‍च व सम्च आ ञाक है तो हम यह वलिंगे तो इन ए सब्सक्राइब इन गि Bean विन के इन सब्सक्राइब एक देट सब्सक्राइब तु अज to a point inside the electric field जब मैं एक जूल वर्क करूंगा पूरे एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज को एक कुलम पॉजिटिव चार्ज को पूरे वहां से इंफिनिटी से लाने के लिए तक है इंफिनिटी से यहां तक लाने के लिए तब मैं क्या कहलें एक होगा एक कुलम चार्ज को एक कुलम चार्ज को इंफिनिटी से यहां तक लाने में जब मेरे एक जूल वर्क कतम होता है चुछ यूल वर्क पंप्रीट हो रहा है एक कुलम चार्ज को लाने में तब हम लोग बोलेंगे वहां पर वन वोल्ट हो गया यहां तक समझ मैं हर चीज क्लियर है इसके और यूनिट की बात करो बिगर और स्मॉलर तुम बना सकते हैं अगर चाहो और स्मॉलर की बात कर लो मैं क्या करता है । टुम लोगों नए चीज बता देते ह mouths कुज भी हो कुज भी हो एक होता है किलो एक होता है मेगा किलो मेगा तुम्हारे लिए तो kilogram करते हैं, तो thousand gram समझते होगे, और अगर mega grams की बात करता है, mega grams या, फिर mega किसी चीज की बात करता है, तो इसको capital M से दिखाते हैं, ठीक है, अगर smaller मैं बोलू हूँ, तो उसकी जगह use होता है, milli, milli gram होता है, milli centimeter होता है, milli centimeter होता है, hurt10-2-3िसको तो बद से दिखाते है चल्ट हम अब इसके बाद आता है माइक्रो जिसको पन क्या बोलते हैं why कि माइक्रो को बदखाते दृटन को एक और इसक Τ dönकर में ऑ अब इसके आगे तुम बोल्ड लगा दो तो आ sofort जएगा और दो किलो बन तो यह तो समझ में आगी होगा यह भी समझ में आगी होगा कि वन वोल्ट के होए है यह बात पासमनorama आगे और आगे की बात करते हैं जल दी बात करेंगे चूंकि वन शॉट है और मैं नहीं चाहता बिटा तुम्हारा ज्यादा समय व्यर्थ हो अब यह बताये कि इंस्ट्रुमेंट कौन से यूज होता है वोल्ट कुन अपने के लिए इंस्ट्रुमेंट फॉर मेजरिंग हमने वह तो देख लिए अचा पहले पोटेंशल डिफरेंस तो बात कर लो आगे आगा बढ़ता जा रहा हो पोटेंशल डिफरेंस के बात कौन करे पहले अभी पोटेंशल डिफरेंस एंशाते एकच्ट्र वे अश। वाता है एक शिम नाख्रआ पर एंखर ये उलेट्रिक्रिक्ज स्क्राइब अब मanya चले यह पर एक प्वांट है एक पोइंट थी एक फिर आब मैंक्या कर रहा हूं इसको क्यों यहां से क्यूप एक पॉइंट को बी पॉइंट से ए पॉइंट से एंट मिले जाने में मैंने वर्क देंट किया विपॉइंट किया उन्हें फिपॉइंट से जया जाने यहां पर पानी इस लेवल तक भरा पढ़ा है वह बहुत सारा पानी है बहुत सारा पानी है यहां पर इतना सा पानी अब बताओ यहां पर क्या होने वाला है यहां पर भया क्या होने वाला है यहां पर मुझे दिख रहा है कि पानी का यहां पर ज्यादा है यहां पर पानी डिफरेंस क्रियेट हो रखख है यहाँ पर खाली है और यहाँ पर भरा हुआ है पानी तो जब ऐसा होगा तो क्या होगा पानी यहाँ से बहुँना चालो होगा और इस direction में आएगा आएगा कि नहीं आएगा और बेटा तब तक आएगा यह कब तक होगा, यह पूरा condition कब तक होगा जब तक यहाँ पर हमारे पानी का जो लेवल है बिलकुल बरोबर नहीं आ जाता, दोनों ही इसमें बिलकुल जब तक बरोबर पानी नहीं भर जाता, तब तक यह चीज फ्लो होते रहे, यहाँ या ना, यह क्यों हुआ, क्यों हुआ जर बताना, क्योंकि भाईया यहाँ पर ब से कम की तरफ भागती है छाधा से कम की तरफ भागती है कोई भी चीज हो हूँ अब इसको हम explain करें सबस्क्राहर थो क्या क्या भागता है कि 5 कुछ भी देखो कुछ भी देखो कि कहर मैं अगर बोलता हूं हाँ की बहेंल कि say okay high pressure c high pressure अलोब कि तरफ लग करएगा या फिर कोई बी चीज फुक्ट को बहाको फुलाओ तुमने क्या कि आ अपने अंदर के हवा को फुगे के लब डाला अब जैसे फुगे के खोल देता हूं आझा बंद करने वह था ना चाहां से हवा भरते उस जगह को खोज तो हवा कैसे आती है बाहर से फुई करके बाहर बाहर निकल जाता बताइए कहें भाईया कहें इसलिए क्चोटे से जगे के अंदर बहुत जादा प्रेशर में एर को भर रखा था और बाहर में जो एयर का प्रेश यह बायो पढ़ा है कभी जीवन में अब्यस ही पढ़ा है तुम्हें को ने क्लास 9 में पढ़ा है अगर मैं higher concentration से lower concentration की तरफ देखूं तो हमेशा solvent का molecules का movement होने लगता है solvent molecules का movement होने लगता है तो उसको हम क्या कहते थे बीटा osmosis कहते थे हमने देखा था ना अंदर अंदर बाहर से पानी अंदर गुज गया अंदर से बाहर चला गया चल श्रिंख हो गया तो यह सारी चीज़े कहां पर ओटे थे उसमोसिस में होते थे वहां भी क्या था हाई कंपरीचर ची तरफ जो लू करती है जो को करती है इसको हम को हिट है अगर मैं यह कहूं की हीट निकल रहा है सोच दू भागा तू भागा जोड़ा ट्रौडार भॉल किया एजर करने के कारण से तुम्हारे अंदर energy energy हुई यार वो कनवर्ट होगा heat energy ऑन्द मेकानीकल एनर्जी तो तुम्हें एक अनर्जी जे अनर्जी नियूस किया तो energy conservation लो लगा कि न्युक्त एनर्जी खंजर्र हुआ झे अनर्जी कंजर्वर्ट हुआ तो तुमने यह इसलिए भईया, ऐसा इसलिए, क्योंकि हमारा temperature गरम हो गया है, और बाहर का environment का temperature कम है, तो हमारे अंदर से जो गर्मी है वो बाहर निकलती है, और इसलिए हम लोग का शरीर जो गरम हो जाता है, या पसीना आने लगता है, पसीना क्यों होता है, अब यह जादा समझ में आनी आ तो एक काम करो बेटा, एक कॉफी का मग जब लेकर क्या होगे, गर्मा गरम कॉफी का मग, और उसको रख दोगी, तो वो धीरे से ठंडा हो जाएगा, बताओ क्यों, वो ठंडा काहे हुआ, क्योंकि भईया कॉफी के मग के अंदर चाय रखी है, या कॉफी रखा हुआ है, तो हीट क्या हुई, फ्लो कर गई, हीट क्या हुई, फ्लो कर गई, और उस चाय का कप दीरे-दीरे-दीरे-अपना टेंपरेचर लूज करते हुए, बिल्कुल रूम टेंपरेचर पर आ गया, और हम बोलेंगे, या चाय ठंडी होगी, चाय ठंडी होगी, एनर्जी लॉस द कोई भी चीज़ दुनिया में higher concentration to lower concentration high energy to low energy की तरफ बीड़ा मुव करती है इस कारण से मैं कह रहा हूँ अगर मैं बिटा एक potential यहां पर वाटर की जब बात करते तो उसमें तुम यह कह सकते हो थे अगर उसी प्रकार उसी प्रकार मैं यदी यह मानूं यहां पर पोटेंशल जो है इलेघ्ट्रिक पोटेल जो है वह जाधा है is more अब बैए यहाँ पर जो वी है इस सफ अब यहाँ पर पोटेंश्ट डिफेरेंस नहीं हुआ हुआँ यहाँ-बैघा-गया यहां से यहां पर छाथ फ्लो करना शुरू कर देगा और इसी करनंट से गता इसी करन्ट से गाइड होगा अगर इसकी वैल निकाल तो यह होगा V2-1 थे कर या फिर वी एप यह V8 माइनस में बी एसे लिए माइनस में गई और यहां भी लिख ने दो मानस में लिख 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 ला यहां पहला को कुटीश होगे और यहां यहां पर लुख मद र्ज्टर नहीं जो ठाली हो और चुटीश घ्राम धूटार वूण क्यों कि यह क्यों क्यों कि पुटेंशियल इफ dûर positive charge from point B to A B to A inside an electric field inside an electric field is known as is known as dash तुम लिख लो इलेक्रिक पोटेंशल दिफेरेंस एलेक्ट्रिक पोटेंशल दिफेरेंस ठीक है चाहो तो मैं लिख देता हूं इसके सारी कहानी सेम रहेगी ऐसाई यूनिट से लेकर के लिखी सारी की सारी कथा काहानी सब की से कोई दिफेरेंस निया प्तेंशल इक्षाल मैं इस चीज़ को चार्ज क्यों कर रहा हूं अब बताओ कि हाथ से पकड़ करकर चार्ज को को लेकर क्या होगे क्या नहीं लाओगे अरे यहां पर तो Waterman कर रहा है तो वहां पर जो बन लग रहा है कि अब आपक्शल में हम बोल रहे हैं कि वहां से उठा कर कि लाओगे इंफिनिटी से तो क्या हाँ पकड़ कर चार्ज को लेकर क्या पर ये प्राटिकल कंसप्ट और यह अक्षॉल में होता है यह एक्षॉल में होता है अब बात आती है बेटा कौन सा ट्रूमेंट य्ज़ करते हैं और कौन सा इंस्टूमेंट यूसें करते हैं अब लगश्य निज़ेंगा है टैड है फार चीज़ लेखेंगा पहली कुछिन समल दा हूं डिवाइस और ईंच्रूमेंट इंस्ट्रूमेट तो बोलना भी निоны इसे डिवाइसी मनफैं बंक कर T और दूसरा सवार यह है कि डिवाइस और इंस्ट्रूमेंट इंस्ट्रूमेंट कि यूजडी टुम इक यूजडी टू यूज़ लृघ्जर मेज़र पोटेंशल डिकन्स बताईए पहले वाले का जवाब होना चाहिए बैटरी और सेल हैं अभी क्या करता है उसमें एक साइड एक साइड ऑफिनेर क्या करता है और क्योंकि उसके अंदर potential difference है जब मैं उसको किसी जगए पर connect करता हूं कि connecting wire से connect करता हूं तो वहाँ पर भी क्या करता है झ prayer करेगा जिस conductor के अंदर लगांगो वहाँ पर potential difference करेगा और conductor के अंदर free electrons होते हैं लुआ पार फ्री एलेक्ट्रस क्लाँ करें करें जब हो पोटेंशल डिफ्रेंट को मेंटेन करेगा तब केरेंट वहा पर फ्लो लोकार भाइन ऑगर को पॉटेंशल डिफ्रेंट कितना यह میजर करना है तो मुझे आह पर वूल्ड मीतर नामक बॉल्ड मीटर नामक इस इस घ lot सबस्क्राइब है लेवानि सारी मैं लीस्ट काउंट कैसे देखते यार मैं बार बार नहीं बताओंगा तो सेचाने अई हाच एक बार भी डिस्कस कर लिया तो इसको हवड़ मिनिमम लिस्ट काउंट उतना जादा वोल्ट मेटर अच्छा होगा ऐसा क्यों क्योंकि मैं उतना प्रिसाइज वैल्यू कैल्कुलेट कर पाऊंगा अब सोचो अगर एक स्केल है जिसके अंदर सिर्फ एक संटिमेटर दो संटिमेटर तीन संटिमेटर दे रखा है और अंदर में कुछ ना दे रखो कुछ ना दे रखो मतलब 0.1 0.3 0.5 विसको नोगे कर सकते अब जब तो ना पने बोलेंगे तो तुम यह बताई नहीं हाँ और सुनों अगर वहाँ पर और ज्यादा प्रिसाइज कर दे तो मैं यह बता पाऊँगा कि भाईया यह जो डिस्टेंस है इस इग्जाक्ली 5.25 संटिमेटर अब कौन सा ज्यादा प्रिसाइज हुआ यह वाली वैल्यू जितनी ज्यादा डेसिमल वैल्यू आगे आगे इस अछा होगा यहरी की जीजक हूंत हमेशा किया होना चाहिए यह सवाल आता है सवालाता है जैखी स्वाख करेंगे इसको कैसे लगाते यह शिख संगल में करते हैं पृ commandments करते हैं यहां फॉप्फिली में तुम्टून का मतलब क्या है मैं लोट ej करूंगा नोट से तुम लोग एक बार गाइडेंस लेने के बाद उस चीज को नोट करना मैं पहले वदा दे रहो कोई प्रिंट आउट या कोई ऐसा कुछ निकालने के ज़ुरत नहीं है जो नोट मैं तुम लोगो दूँगा उसको खुद से pen paper में लिखना है जो हम लोग ले करके Netflix and chill नहीं करना Netflix and chill नहीं करना वहां बर्बाद हो जाएगा प्रपढ़ाई सम्झे याद नहीं रहेगा कुछ भी तो फटा फटा फटसे तुम लोग इस चीज को नोट करो यार फिर मैं तुम्हारे से हमने आगे की चीज़े लिकर के आता हूँ अब हम लोग ने एमीट शचीज़ पेडेंची डेपरिशल ह्डा़त है इस तुमेसरेट ता फ्रकाल ने। इसले ज हम लोग विज़े सने लिकर इस जर्ट करेंचर अंड में टालता है अमेट बेंक्रसमीध याज अचब करते हैं वियां दूसरा क्या है देखो वोल्ट मिटर जो है इडिस हम अन्प गर्णिज इन पर लल पारलल लगाना पड़ेगा दूसरा इसका वे इस कनेटेट इन सी इडिसए सिरीज सीरीज में लगांगे सको सीरीज में तीसरे पोइंट की बात करते हैं इसको पर तायल में लगाते हैं इस को सीरीज में लगाते हैं इसमीर हैध्य हैर से वंठत कर र मैं और हैस न्यौ European संज उब संसे क्वा रहा हूं कि करने में दिक्खत आ जाएगा अगर मैंने पर पर किसी करन से जादा होgehen तो वहाँ प अपने रास्ते में रुकवाट नहीं पसंड और पिर को में में किसे करूंगा और यहां पर मैं चाहताओ कि हाई रेजिस्टेंट्स हो यह चालोगी क्योंकि मुझे ठोक्यों अगर Zion करेगा करेगा post nee को भॉल्ट मिटर से निकलने की कुशिश करे और अगर जो यहाद नहीं है तो यह क्या होता है आई जी सब्सक्राइब कोई अक्षवल में राम जीव बन सकता है कि नहीं उसी तरीख से बिटा अगर ऐसा आइडियल कंडिशन जिसको एक्षवल नहीं किया जा सकता प्राक्टिकली अचीव नहीं किया जा क्षपता लेकिन ठाइजिव करते हैं तो आईडियल वल्टमेटर है जीरो जीरो है जिसके पास जिसके पता जैसे में बखे बसधका सब्सक्राइब नियान वहां से आपका है उन्हेर टपिक से पक्का है तो बेटा उसको अच्छे ते प्रिपेर करना जहां पे मैं कुशन मार्क लगाता हूं ठीक है जानी लगाता हो उसका उसका समझ ना एक लूब जीज इंपॉर्टेंट है जैसे कि यह पूर पूर्ड चीज इंपॉर्टेंट था ठीक है अब हमाना सामने से हट रहे फटा- हैं में 1826 में इन्होंने क्या किया एक रिलेशन दिया ये रिष्टा क्या के लाता है बिट्वीन आई एंड वी आई और वी के बीच में रिलेशन दिया और उसकोंने क्या कहा बिटा बिच्व को अपने किया कहा तो और स्ट इस अभी के बीच में रिपीच में उसके बारे में बात करता देखो इस इस बैट नीक चलो आजिव इस टेट सेटS डाट इस तेस या इट इस टेट इस टेट जाट इस पॉनदेट सेंट इस तेट अच्छे से लिखते हैं, यह बिखते हैं मुझा ने को चेसरी तोड़िए टॉछो खेसée 햐 और दे- एक्ट्रिक्र्रेठ्रेट्ड्रेंट्टिक्र्रेंट प्लॉएंट्रोर था रिधिक्टर दो था aoकन द र क्यौ-डिक्ट GREEN is directly proportional is directly proportional to the potential difference potential difference across across the ends of conductor across the ends of conductor provided यात रखना प्रोवाइड तैमप्रेचर योर्न प्रोवाइड टैम्परीचर अंड अधर फिज्यकल इसि विजिए का डिशन के रहा है जो हमारा करेंट है फ्लो कर रहा है डाट टिढ डारेफ्टली प्रपोर्शनल थू अपना हना पोटेंश्य डिफरीट अपना पोटेंशल डिफरेंश बात समझ मैं इसका मतलब यह अगर हम पोटेंशल डिफरेंश इंक्रीज करेंगी तो हमारा करेंट जो है वो क्या कर जाएगा इंक्रीज कर जाएगा और अगर पोटेंशल डिफरेंश डिक्रीज करेंगी पोटेंशल डिफरेंश डिक्रीज कर जब में इसको क्या बोलता है और अच्छे देव मैं अधिक लिए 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 पर कही पर मैं तेकली इस तरह की से पेजिए करेंगे अप्सेट नो आई इस एक लिए पर पोर्शनल डिए जब मैं डिर्कली प्रपोर्शनल का सिंबर हटा ता हूं अनुट यहां पर एक q To sign आता है और मैं हाँ पर कह सकता हूं V is equals to IR वेट वेर वेयर आर इस रेजिस्टेंस आ इस रिसिस्टेंस बिसिक लिए ऐक इक डिर्रफ़सर फ्रपोर्शनल का इस विए जिसको लोग यहां लिए कॉंस्टेंस नाम देती है जम एक आचिंच भी अचिंच यह उता हो तो ए एक constant value आती है उस constant value को यहाँ पर नाम है बिटा resistance क्या नाम है बिटा resistance resistance ओके resistance यानि कि बैया electric current जो flow कर रहा है मेरा हना वो डैश्टली proportional होगा potential difference की यह रिष्टा हम लोग को क्या क्या लाता है हम लोग का ohms खराब हो जाएगा ओम खराब हो जाएगा याद रखना ओम को फॉलो करने वाले conductor क्लाते हैं हालक यह सारी चीज़ तुमारे काम के लिए हां तो फिर भी जो conductor को फॉलो करते हैं लेकिन कुछ conductor ऐसे भी होती है जो ओम को फॉलो यह आई है तो यहां पर यह है जो स्ट्रेट लाइन के लिए स्ट्रेट लाइन के लिए स्ट्रेट लाइन के लिए हम लोग मैथमेटिकल कंडिशन बोलते हैं कि Y equals to MX होना चाहिए जहां पर Y में हमने या रखा है या आपने य एकसेस में रखा है V, और M एकसेस में रखा है, M मतलब होता है बेटा, जो constant value आती है, constant value, यह होगी तुम्हारी M, और यह जो X है, X है, उसमें रखा है या I, यानि कि मैंने graph कौन सा बनाया है, यहाँ पर मैंने बनाया है V I graph, क्या मैंने बनाया है, V I graph, अब बेटा, कभी-क अब एक्जाम में क्या करता है, तुम लोगों के साथ मस्ती मजाक करने के लिए, वो लोग V I graph की जगह देते हैं तुमको IV graph, धोखा देते बेटा धोखा, यहाँ पर देते तो तुमको IV graph, अब IV graph के लिए जब तुम बनाऊगे तो इसमें भी straight line ही निकल के आएगा, पर यह की जगह पर इस बार मैंने रखा है, बेटा मैंने इस बार रख दिया है I, क्या रख दिया मेरे भाई, I, अब सोचू, अगर Y की जगह I है, तो यह आर कहा जाएगा भाई, यह तो नीचे आजाएगा, अगर I को मुझे I की value निकलनी है, तो I will be V by R, yes or no, बिल्कुल, yes, अब अब भाईया, यहाँ पर जो M की value हो जाएगी, वो हो जाएगी 1 by R, यहाँ पर जो value हो जाएगी, that will be 1 by R, और X की जगह में रख दूँगा V, यानि कि भाईया, यहाँ पर जो मेरी value आती है, that is I, R, 1 upon, हाना, upon में I, R, हाना, 1 upon में R, 1 upon में R, और यहाँ पर जो निकलनी है, that is simply simply R, जब वी आई ग्राफ बनाता तो simply simply मेरी value निकल के आती है, that is R, और जब मैं यहाँ पर निकलता हूँ बेटा, तो मेरी निकल के आती है value 1 by R, 1 by R, इसको फटा-फट से note करो, फिर हम आगे की वरतालाब करते हैं, और वरतालाब करने के बाद मैं तुम लोगो एक चीज़ बताने चाहूँगा, कि हम लोग आज के lecture में numericals consider नहीं कर रहे हैं, questions को consider नहीं कर रहे हैं, सिर्फ purely पढ़ाई करेंगे, chapter को पढ़ेंगे, एक और lecture आ सारे question रहेंगे, हम लोग इसी chapter का conduct करेंगे, और उसके अंदर सिर्फ question discussion करेंगे, तो मैं वहाँ पर types of variation of questions बताऊंगा, जहां पर यह उपर नीचे हो, तो क्या हो, हाना 2R को किसे consider करना है, वो सारी चीज़े वहाँ पर cover करेंगे, ठीक है, फड़ा-फट से इसको देखू, फड़ा-फट से देखू, कहीं पर कोई समस्या है तो बताओ, कोई समस्या है तो बताओ, यह representation वहीं बताया आपने, okay, okay, sorry, representation नहीं बताओ, कहां बताओ, यह काम करते हैं, इसको मिटाते हैं, उसके बाद फिर मैं representation और आगे की चीज़े बताता हूं, चलो, अब जो resistance निकल क के अंदर होता, यह property, अब यह property मतलब, जिस तरह कैसा चार्ज का समझाया रहा है, property मैं एक समझाया रखा है, क्या बोलते हैं, कि इसको बोलते हैं, तो यह प्रोपर्टी ऑफ कंड़क्टर, to resist, or oppose the flow of electric current, to resist, or oppose the flow of electric current, इन्हें नहीं पसंद electric current flow करना, और उसके बाधा बनती है, जैसे देखो, कोई भी चीज अच्छा करने जा रहे हो, कोई भी चीज तुम सहीं से कर रहे हो, तो उसके बीच में कोई ना कोई बाधा जरूर आती है, और उसी बाधा का नाम है, बेटा resistance, resist कर रहा है, बोलता है, मेरे से flow मत करो, मैं नहीं चाहता कि तुम बसे flow करो, flow क करने से, इलेक्тор करेंट को Shakespeare करने से, करना को क्या बूलेंगे विया, resistance बूलेंगे, ऐसे इंसान को बने पिया क्या, resistance बोलेंगे, हैसे चीज को प्र बोलेंगे, resistance kayak as बेसिकली क्या समझ समच सहीं, कि कसे miejsce है मैं तुम को आगे समझाता हू रहा है उसको रोकने के लिए, जो conductor क कि प्रॉपर्टी के अंदर के एक अंवालिक्यूल से यार वो उसको रोकने के कोशिश करें विंगा इस सब फ्लोक कर जाएगा और उसको रोकने के कोशिश करता है उसके क्या रेजिस्टेंस कहते हैं विए विई विए पीछे देखकर यास तो आरस इकोस्ट्स भी रैयोए अध्युपर पुटेंशय डिवर धनों इसको और वी कैसे हैं इसम्षेल्ड नार इसटेपल इसको और हैं दूसरह तरह थे um Itsa तका मिवच्टा अभर दूसरा का पी Educational то इस दॉसरा ने बॉसकता है है flowing through it हाँ यह ना हाँ यह ना इसका रेशियो होता है पॉटेंशियो इसको करते हैं इसको किस से करता है भी गासे तो पहले बटक्ले करने के कोशिशिच करें तो पहले बटला क्या होता है विका का होता है अर्य इंपरंप je ऐसा दिफ्रेंस अन्नीप कर रहा है उसमें जो रहा होती है उसकी करण से प्यदा हुती है उसको मैं बोलता हूँ यहां मैंने वर्ड़ में बता दिया कि वनों को किस तरीकी से डिपाइट करना यार प्लीज उसको एक बार लिख लेना मैं क्या है इसको नोट्स प्रवाइड कर रहा हूं उस नोट्स के अंदर में definitely ये सारे के सारे की definite और सारी चीज सों लोगं मिल जाएंगे उन चीजों को बाच्छे तरीकिए सी टाइप कर रख रहा है ऊपने सा Мос्थ नोब नाना लेक्चर नोड्स के साथ-स उस Chinese में बहुत और चीज़े एड़ कर सकते हो एक बार रेफरेंस ले सकते हो तो वहाँ पर तुम लोग को वह चीज़े मिल जाएंगी है तो मैंने यहां पर फटा-फट से क्या करना नीचे में लिख ले रहा हूं था हमने यह देख लिए अब लुक्त अफेक्टिंग आर कौन कौन से हैंने लोग करें और जो जो कहानी फेकनी है वह कहानी ही हम तुमको लिख करके देंगे करके दूब यहां पर लिखेंगे बहुत पर टाइम लागता है फाल्तक पर टाइम तो इसको force नीच सिंगक capture में आगे और की उसफारी अफ से तोड़ा है जैसे की और आ था कॉस क्या है कॉछ ग्यां से देखना विदा यह कंड़क्टर है यह कंड़क्टर है इसके इस तरीक से इलेक्ट्रौंस है वह इस डियर्क्षिन में करने के कोशिश कर रहे हैं लेकिन इसके अंदर के भी पूरली तो कुछ न कुछ मौलिक्यूर्स होंगे कुछ न कुछ ओर मौलिक्यूर्स होंगे वह इसके बास्ते की रुकावाट बनेंगे यह कौँ है बैपने मौलिक्यूरा मौल्ज्यूर्स हो Can I atoms ions of conductor. और इनके करणा से यहां पर resistance होगा, इनके करणा से क्या होगा resistance होगा, हाँ या नो, देखो ज़र, इनके करणा से resistance होगा, अब resistance मतलब यह चाहार रहे थे free electrons, कि हम तो चले सीदा सिदा, हम तो चले सीदा सिदा, मालूम चला वहां से आया एक एटम और ठकर आगया डूम एक्सिदेंट हो गया यह लोग फुल स्पीड में जानी पारे जाना तो फुल स्पीड में था तुमको यह था कि 120 के रफ्तार में गाड़ी चला कहा है कि पुरा रोड खाली है लेकिन बेटा अब रोड में भीड पॉजिशन नहीं होता तो गाड़ी बुई बुई करके भगा लेते बहुत लोग बिया हम तो कट मारता में निकल लेंगे निकल लोगे बहुत बहुत स्मार्ट हो तुम अराम से निकल लोगे अंडरेज ड्राइवर तो यह चीज होता है यानि कि फ्री एलेक्ट्रों को जो वयंकर करते हैं जिस पें ररेजिस्टेंस अनो यहाँ पर कोशन मनता है यहां पर कुशन मनता है चुर्य अज्शन टिंगu वैक्ड does affecting अक्टर कंड़क्टर कर लेंद्ध क्या है अन उस बाद डिपेंड करेगा मेरा जितना लंबा रास्ता होगा यार जितना लंबा रास्ता होगा उतना ही ज्यादा मेरे को कठेनाई आएगी जीवन में उतना ही ज्यादा कठेनाई आएगी हाँ या ना हाँ या ना अगर मेरा छोटा सा रास्ता होगा तो थोड़ी बहुत कठेनाई आएगी चल जाएगा करें करूंगा तो क्या करगा weak अगर करें यहytyy तो इसको समझ 뭐 यह देखो अगर यह चोटा रास्ता है यह चोटा नाजस्ता है इतने साव्ह लुम मिलेंगे इसका पहले अली से निकालना पंछारी मेरा ऊता जो-कूबकर तो भैये जीटना जहाधा रास्ता उत्ना ज्यादा रॉकवाट जो हमारे इसलेंगे आ है वो कर अल पूसरा हो ऑलमे सब्सक्राइब करता है आब भया area of cross section पर कैसे depend करेगा that is universally proportional इसका अर्थ यह है पुत्र इसका अर्थ यह है कि अगर मेरा area बढ़ेगा तो मेरा resistance क्या होगा घटेगा और अगर मेरा area घटेगा तो मेरा resistance बढ़ेगा कारण समझना बेटा अगर मेरा मेरा रास्ता जो है वो चौड़ा है हाईवे का रोड है हाईवे का रोड है तो कट मारना असान होगा की नहीं होगा अब उसी को एक पतली गली में लेआओ अब पतली गली के अंदर मैं बोलू कि भाई अब हमको यहां पर गाड़ी चलाना है चलाइए भगाईए पतली गली के अंदर लगाईए 120 के मालूम चला-जाला रहे-चला रहे-खिड की खुल दांए खतम वहीं पर यानि कि जैसे ही रास्ता पतला हुआ भीर जित्रीक भी है कंभी होगा तो लगेगल लेगए लिए कम भी दो जैंस्टेंस जादा मिलेगा और कैचिए भिया और कितीए पीजित्सौन सब्सक्राद सब्सक्राइब करें टैसा खुर्टमेंट टरेलता है इसे इसे पास भेटा त्रीबॉसdate बनता है और स्यू के पास टू प्लस चार्ज मनता है जो आयन का साइज होता हो थोड़ा छोटा होता है कि इस कारण से यहाँ पर ज्यादा डिफिकल्टि पाए जाती है इसमें इस कारण से कॉपर में मिलता है मोरे सिंज डू यो गेटिट नाओ तो नेचर आफ मेंटर करता है विटा किसी तरीकर कंड़क्टर ले और कौन सा वायर ले रही है तो उस बात पर भी डिपेंड करता है फिर बेटा आता है चौथा नंबर जिसको बोलता है टेमपरेचर और यह पॉइंट इतना इंपोर्टेंट है कि पूछो मत इसलिए अब न पर टेमपरेचर अलग प्रकार से डिपेंड करता है यानि कि यह क्लास्ट मारा करके नमपर थोड़ा से तुम्हारे लिए चेंज हो जाएगा पर यहां पर समझना कि अगर रिजिस्टेंस बढ़ा तो तो बढ़ाएगा और अगर तेमपरेचर घटा तो मेरे रेजिस्टें और वो भी एक पटिकुलर टेमपरिचर तक पटिकुलर टेमपरिचर तक यह है तुम्हारे चार पॉइंट्स जिसके ओपर मेरा आर अफेक्ट करता है अब बेटा यह दोनों तो समझ में आता है इन दोनों चीज़ को कॉंस्टेंट कर दोगे तो बेटा यही दोनों इसको नोट करो फिर मेरा आगे की बात करते हैं अब बेटा समझना कि जो हमारा आर है इट इस डेरिक्ली प्रपोर्शनल टू लें और आर जो है वह इंवर्सली प्रपोर्शनल टू वन अपन एरिया है जब मैं यहां पर इन लोगों को सिंपल सिंपल लिखना चाहूं तो म बोलता है जो दिखता है और इसका नाव अभीड़ स्पेसिफ इंप आप स्पेसिफिक स्पेसिफिक रिजिस्टेम्स ओख सिवक्टिन स this is the resistance this is the resistance for resistance for per unit length sorry for unit length unit length and per unit area per unit area yani ki bata hamna yahan pe kya kya agar एक मिटर का मेरा सक्का ओर एक मीटर का मेरा एरिया सका Cape sculpture ame 인 would have Cup I say its Aramane قाणा हैasi इस फिसे इस्थ के भी स्काष है इसका आप 11 कि निकार में skrt घ्लैका कोच्व्पार में लिखते हैं up weaker a media um मैं हमेशा एक elic cauliflower के लिए मैं हमेशा एक स्पोसिक और बात कर रहा हूं कि is specific एरिया में किसी भी में इतने एरिया का जब मैं नंखालूंगा रिस्सिटिवीटी बताऊंगा जब Hi men szedlin निकालूंगा एक इसको मैं कहूंगा भीया कि इसको मैं बोलता हूं specific resistance अभी इस बात नहीं यार स्पेसिफिक resistance क्या हुआ यह पूरा conductor है इस conductor के अंदर से मैंने यूनिट एरिया काट लिया इस यूनिट एरिया और यूनिट लिंध का जो मैं resistance बताऊंगा कि यहां पर आर की वैलू क्या है उसको मैं कहूंगा रो उसको मैं कहूंगा रो बात समझ मैं की नियुक्त रो इसको रो बोलते बिटा रो इसको सिंबल को नाम है रो यह तुम्हारा फॉर्मुला भी एन एक तरीक देते हैं एक ऐसा रिजिस्टीमिटि का ऐसा यूनिट देख आज बताते हैं तुम्हों अगर प्रेजिस्टी की बात करें हाना डिशिस्टीमिटि की बात करें यह क्या निकल के आएगा यह एक ओऊ इधर बिज दे हाना आर एपॉन में लिग लिए लिग दे कर आए के तो उसका तो हो गया ओम इसका हो गया मीटर्स वाई अनीचे और मीटर में से एक मीटर कऱ जाएगा तो इसका बचाए रह मेरा एसा यू इंत होगा कि बृवर्रच पेटी और मीटर मेरा ऐसाइड होगा ओक खचाहिए ऐसा युनित निकाल दिया हाना यह निकाल दिया बहुए है स्टेक पॉइंट लेंटर रिजिस्टिविटी डज नॉट डज नॉट डिपेंड ओन लेंट एंड एरिया ऑफ दर भी इसका नाम स्पैसिफिक है यानि कि किसी भी कंडुक्टर के लेंट और एरिया पर यह डिपेंड ही नहीं करता चुकि इसके लिए fix कर दिया ना भाई पर यूनिट एरिया बोल दिया जब पर यूनित लेंट एरिया के अंदर का जब रेजिस्टेंश निकाल लूँगा उसको मैं रेजिस्तिवीटी बोलूँगा तो बाया उसका क्या मतलब है वो तो को चार फेक्टर से इसकी चार फेक्टर से पहला था या लेंट ठीक है दूसरा था या एरिया ठीक है तीसरा था इसका तीसरा था नेचर और चौथा था मेरा चौथा था मेरा टेमपरीचर चौथा था मेरा टेमपरीचर अगर मैंने यह दोनों चीज फिक्स कर दिया यह depends on only depends on किस किस बात पर नेचर ओफ मटेरियल नेचर ओफ मटेरियल and temperature and temperature यानि कि resistivity मेरी हर वायर के लिए लग होगी यस पर अगर single wire है उसमें मैं length change कर देता हूं उसमें मैं उसका area change करता तो resistivity के value बेटा कभी चेंज नहीं होगा एक single conductor के लिए क्ेस्टेइड के लिए मेरी रेस्टिविटि की value कभी चेंज नहीं होगे कि क्यों वह specific resistance अधिशंग की value हाँ length को change करने पर area को change करने पर ठीक है length को change करने पर area को change करने पर change करने पर चेंज हो जाएगी देखिए का हो जुभए बढ़ा हीधा चलो अब हम लोग नहां एक काम करते हैं रिजिस्टेंस की फॉर्मूला था था ना उसको इंट सोफ सफ और वाल्यूम को अ रहते वह सब्सक्राइब करने वाले हैं हम लोग को करना क्या है वहां पर रिजिस्टेंस किस तरीके से चेंज होगा तो उसके लिए जेंडरलाइस्ट फॉर्मला में तुम लोगो निकाल करके देता हूं हाला कि तुमनों को शांट करता है तो समझ लेना नार संप्ली एन स्क्वियर आर कि ब्राबर होगा और यह एन फ्राइंग क्या है बीके टी है बीके टी भाई का तरीका अब भाई के तरीका से सौल करोंगे तो असे सवाल आसान हो जाएगा अभी देखना मैं तुम लोगों को बताता हूं किसे यहां पर सन्ना अगर मैं आर की बात करूं तो डाट वर सिंपली रो एल अपॉन ए ठीक है रो एल अपॉन ए हम और इंड़ का पता है वी नो जो बॉल्यूम होता है डाल एल एक लेंफ है ठीक है अगर मैं यहां से की निकालका था गाएगा तो सिंस्पली सिंपली आर हो गया वो क्या निकलके आए रो एल अपउन एरिया के जगा व एल रिखूंगा तो यहांपे व रिखूंगा व उपर चल आयाँ तो ल स्क्राइर बाइ बैस को आए वी अब secular ड़ियर दैस के लिए निकल लेंथ को चेंज कर रहा हूं तो अब यहां पर बेटा इन दोनों को डिवाइड करो अब मैं पहले ही बोल देता हूं कि तुमको हमेशा जिसकी वैल्यू निकालने है उसको उपर रखना जिसकी वैल्यू निकालने है उसके उपर रखना और जिसकी वैल्यू पता होती है उसको नीचे रखना तो रैजबाए अब करता हूँ रों से रों कैंसल टैस कह स्कॉयर आपन में स्कॉयर यह निकल करोईगा अ यह निकल जाएगा यहां पर क्या था अब यहां से लेंद क्या यहां पर इस कारण से मैंने जो फॉर्मिला बताया तुम लोग को यहां पर लिखा हुआ है एक अगर इफ इफ लेंथ इस डबल लेंथ को में डबल कर देता हूं तो ल की वल्यू क्या होगा यहां टू टाइमस अफल फना टू टैमस अफल नुबर तूंको यहीं पर देखना लिख नहीं बाद नंबर आफ टैमस डबल किया है तो मेरा जो रिस्टेंस होगा अटैस होका तू का स्कुर्य आप कर दो को सब्सक्राइब मैंने ने लेंड को आधा कर दिया आधा अधा 1-5-1-4 तो यह तो बीचिस्टीन टाम कर दिया लेकर लिए इसक्वार कर लेचा लिए स्क्काइर कर लिए लए कर दिए बारा का स्कोर लिखने उतना टाइम सोते जाएगा इसका अर्थ यही है तुम्हारे को एक आई फॉर्मिला पता होना अची आट डाइस इकोई स्कोर भायार खत्ला मत सोचो सीधर सीधर फॉर्मिला लगाना आंसर आजाएगा अगर तुमको एरिया वाला समझ नहीं तो आपे क्या करते हैं जब हम उसका लेंट करते हैS अरे जोटी का गोला लेलो अभी घर आपया गौल बला में खेंड ऑल अब उसको लंबा यानि कि लेंद बढ़ाता हो तो एरिया घटता है लेकिन बेटा एरिया लेंद वाली कहानी छोड़ो सिधा-सिधा एक कहानी पकड़ो और यह और फॉर्मुला लगा करके तुम इसके साब से पहला है तो फटाक से निकाल देगी तो देखो MBC के टूडें तो इतना तो करी सकत कि कोई तुम को पूस दे कि वहां कितने टांशेंज होगा तो फटाफट से इसको नोट करो बहुत इंप्वाटन है उसकी अब इसके पर निमेरिकास तो आते ही है पर निमेरिकास हम अभी नहीं करेंगे हम अगले बार कभी करेंगे उसके लिए एक पूरा सेपरेट सेशन और टीपल रेजिस्टेर्स होगे तो मुझे उसके लिए एक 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 रिशिस्टेंस निकालना पड़ेगा ताकि मैं अपनी कैलगूलेशन कर सब्कूलेशन एक मिलता है मुझे पैरलल कंभीनिशन और यह दोनों ही सिप लोको डेरिवेशन के अंदर ही देखना है आता है अब होता है अब को सीविग पैरलल के अंधर से पूछेगा है इस निदिन्यक चीज़ पैरलल आप तुमहारा सिरीगे नुमेरिकल्स इससे पूछता है generally तो इसी साथा है इन दोनों से स्थिर्फ derivation पूछता है और derivation हम लोग भी करेंगे फड़ा-फट से तो हम लोग देखते हैं कि यह parallel condition में और series condition में किस तरीके से मैं equivalent resistance calculate करूंगा equivalent resistance या effective resistance में किस तरीके से calculate करूंगा नुमेरिकल्स अगेन अगेन मैं बता रहा हूँ यह सारे चीज़ों के उपर जो कोशन बनते हैं उस चीज को हम लोग सेपरेट से कोशन डिसकर्शन वाले वीडियो में करेंगे उस दिर मैं सारे के सारे पीवाई क्यूस कराऊंगा अगर हां ऐसा नहीं है मैं अभी नहीं करा स चैप्टर को खतम करते हैं और दूसरा यह वात है कि मुझे कोशन लिखने पढ़ेंगा कोशन जब मैं लिखूंगा तो इसमें मेरा बहुत जाए टाइम जाएगा अगर वीडियो को आफ करके बनाता हूं तो उसमें बहुत जाला टाइम लगता है कि मैं पहले कोशन करूं फिर वापस रिखूंग फिर रूख करूं बहुत साथ टाइम खाता है स्किप आगया कुशन फिर इसको सवाइब कर दिया इस कारण से प्यूए कि अभी प्यूए क्यूए कि अभी नहीं कर रहे बिटा प्यूए के सम लोग सेपरेट लेक्शर में करेंगे ठीक है चल नोट्स के अंदर सारी कता कहानी इस दीच को लिलेटेट तुम दोगों मिल जाएगी तो यह मैन साँ ठीक है तिक अधिकश्व एए फिलाल मांते है यह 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 हूगय यह हूगय यह वोल्ट मिटर यह वोल्ट मिटर यह बहुत मिटर इसको प्लस इदर मैनस इदर किसे प्लस इदर मैनस और इस तरीग संग है सिरीज में के दर हम रही है वर्ट के लगा हुआ है यॉया तुमारा रिज्टन्स यारे-धान के इसके दर बेंज़िू के अबAT i current pass किया है। मैंने i current pass किया है। अब जरा बताओ, क्या i current जो यहां से निकलेगा वो तीनों से pass होगा? हाँ। तो क्या i current मेरा divide होगा हाँ। नहीं। potential difference इस पुइंट पर इस पुइंट पर इसे पुइंट पर क्योंकि अलग अल्ग point है तो अलग-अलग होगा? हाँ यानि कि यहां पर वी वन वी टू वी थी अलग अलग होगा हाँ अगर मैं तोटल पोटेंशिल डिफरेंस की बात करूं तो यहां पर वी पोटेंशिल डिफरेंस होगा हाँ और अगर वी पोटेंशिल डिफरेंस होगा हाँ और अगर वी पोटेंशिल डिफरेंस होगा त यह है डिफरेंट रहेगा किस कंडिशन के लिए इस कंडिशन के लिए रहेगा वी डिफरेंट रहेगा नाओ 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 वी विल इकोल टू वी वन प्लास वी टू प्लास वी थ्री येस और नो बिल्कुल येस अब भाया यूजिंग यूजिंग ओम्स लॉग और यहां पर कैपिटल आई कैपिटल और यह जो आर है वो तुम्हारा रहेगा इफेक्टिव एफेक्टिव या फिर तुम इसको बोलते ना सीरी आर एस लिग दो आर एस लिग दो सीरीज रहना कॉंबिनेशन के लिए जो मेरा आर निकल के आने वाला है उसको मैं आरेस बोट आती है बोलते हो मैं यह जिम से यह डिरिवेशन नहीं होता कौन से टीचर से पढ़ते होरी अब यहां पर आई को कॉमन ले यहां पर आई आरस है और इधर भी आई कॉमन लिग ले गए अंदर में बचे अब यह आरवन प्लस आड़ टू प्लस आर्टी तो यहां से आई आ कर ना है इं सीरिज मुझे डिरेक्ट डिरेक्ट रेजिस्टेंस को अड़ करना होता है यानि कि ब्यूसर अगी जब ही भी मुझे डिरेजिसिंस निकालना होगा टोटल सीरीज के अंदर वाल्यू one से लेकर कि आई तक डिपेंट करें तो यहां पर वन से लेकर के इसकी वाल्यू डिपेंड करेंगे यहां तक कि वैल्यू डिपेंड लेंग जती है यह समझ में आगी अब बताओ मैं पैरलेल क्या वापस से यहीं पर निकालों कि पहले तुम सीरीज को नोट कर लो ठीक है फिसके फीचर सब्सक्राइब के बात कर लेते हैं जिसमें से भी फिर और उसके बाद से Disadvantage केἀ सब्सक्राइब कर सेब्सक्राइब Jège रहेगा तो अन्हें यह रहे हैं इपने तो और समझाने की सब्सक्राइब हमारे आए का जो डिफरेंट अस्को इसको it cannot be used it cannot be used for domestic connection domestic connections domestic connections का मतलब यह क्या है domestic connection का मतलब यह है इसको घर में तुम लोग connect नहीं कर सकते घर में इसको connect नहीं कर सकते सीरीज में कभी फ्यूज़ होल सरकीट विल स्टॉप होल सरकीट विल स्टॉप यहां पर क्या होगा अगर यहीं नहीं है तो करेंट आगे नी जाएगा तो यह दोनों अपने बननी हो जाएंगे जोनों टेशेल दोने लिएफ यह नोट यहीं फिर से जाएगा इस करण से इसको घर में लगाते नहीं है इसको घर में लगाते ही दूसरा सुनों दूसरा बन कश्वा कुदा और वजुन अगर यहां पर देखो चीविए को मान के चलो 5-5 एंपएर की जोड़त ही तो यहां पतल डिफरेंट डिफरेंट आई की नीड थी लेकिन आई तो सेम जा रहा है तो फॉर डिफरेंट फॉर डिफरेंट है यह यहां समय रखका है इस स्किगत है नोट में लिख रखकाय को नैट समय ओड कर आए धिके ठोट आपर से ज्ञाने से वर्ट निया रहाद मेरी माग में वर्ट निया रिखान से मैंने लिख रहाँ अव डिफरेंट अप्लैकbrar ते रिखरेंट इस हैं और तन इन स्ट सेट in this combination there is only one current flowing through every resistance या फिर एवरी अप्लाइंस एक ही वैल्यू ऑपर क्या मते जो करेंट होगी वह हर रेजिस्टेंस के तुरू करेंगी हर रेजिस्टेंस के दो फ्लो करेंगी यह डिसट वांते लिए फीचर समझ में आगे भी आई से मोता वी डिफ्रेंट पाई से मोता वी डि है तो यहां यहां पर फेर्फ वायर से अवल मकर्से कनेक्ट कर देते हैं यह प्लस हो गया मैन सो यहां से इस तरीक से तरयखे कव आया यहां पहला अ ठीक है थूड़ा आगे कर लेते हैं इसको एसा एट विल लुक बेटर ये ऐसा ले लो और नीचे से इसको एसा ले लो यह होगे मेरा R1, यह होगे मेरा R2, यह होगे मेरा R3, जरा मुझे बताना बिटा, potential की दो ही point के across निकालते हो, इसके across में जब मैं यहाँ पे एक voltmeter लगा दूँगा, तो क्या मुझे voltmeter की reading सेम आएगी या अलग लगाएगी, भीया, सेम आएगी, सेम आएगी, यानि कि जो voltage मैं प्रोवाइट करूँगा, वो सेम रहेगी, भीया, जो मैं current प्रोवाइट करूँगा, वो यहाँ पे पहले प्रोवाइट होगी, जिसको मैं बूलूँगा I1, यहाँ से पास होगी, तो मैं बूलूँगा I2, यहाँ से पास होगी, तो मैं बूल प्रॉम्ला करते हैं पहली बात तो क्या मैं यह बोल सकता हूं कि I will be equals to I1 plus I2 plus I3 होगा हाँ यह तो भाई पता है अब फ्रॉम ओम्स लोग फ्रॉम अच्छे यहाँ पर वी नो लितना हो पहले वी नो ठीक है वी नो फ्रॉम ओम्स लोग ओम्स लोग तो तुम कर सकतो अब यहां अब यहां आई की वैल्यम वाकलो अगर है आर यहां पे यहां यहां पर यहां पर यहां पर फ्टलो व been common और यहां पर one by R1 फ्लसमे one by R2 फ् psychology ये निकरके आएगा यह था य動画 प३िर है तो मही तो are चीसी मैं on ईूबर बनारी नीचरी शुसमें čंट इंट Rahman उन ईय्क oynगी फ्लसमें च्टीन सतरीके सबक्र sole हो गया हो गया एक चीज में तुम लोग को हैस्टिङ कर के बताना चाहता हो हो for having value of s model आजहए पार जब शिरीज में और तुमको पता हो कि r की counterosh paint ему theater कर ना और अगर पैरलल हो और तुमको पता हो हो कि आर की वेल्यू सेम है तो सीधा करना और बाइं इसके फीचर की बात करते हो यह फीचर सेख रखका है जो एडवांटेज होगा उसका यह होगा कि अगर एक अप्लेंस पेल कर तो यहां पर आई वेल्ट की वेल्ट की वेल्ट इसकी अंदर और उसके इसाफ से जो करेंट की डिमांड होगी उसके फुलपिल हो रही होगी तो जो दो हमने शीरिई में लखे वही यहां पर आडवांटेज हो जाता इस कारणार से हैं घर में जो कनेक्शन होता सब्सक्राइब करता है सब्सक्राइब करेंगे उस दिन ले लेंगे उस दिन ले लेंगे तो फटा-फट से तुम अगई यहां पर फीचर लिखना इसकी डिसद्वांटेज लिखना और फिर हम लोग बात करते हैं ट करेंट की बाद में करेंगे आफ्यात हवी एब हमें लोग बात करते हैं हीटिंगों छेल फिटेंग अब neat पहले तक तुम को समझा देता हूं कि होता क्या है फिर मैं इसका निकाल के बतावंगा यहां से नियूमेरिकल्स बहुत आते हैं अच्छे का हैं मेरियकल्स आते हैं और जूल। स्ट वह पूछता है स्ट जूज लोपेडिंग को था पुछता है इसके डेशन वैसी इंच्छ स्ट जादा नहीं आता है तो धेन करेंट फ्लोग्रोवें तुरू कंडॉक्टर फ्लोग्रोश थू कंडॉक्टर गेट ही टव टप गेट हीटेड अब दिस इन नोन एस हीटिंग फेक्ट अफ लेक्टर करेंग बैसेकलिए जब भी करेंट पास करेगा किसी चीज से तो वह बेटा कहीं ना कहीं किसी तरीके से गरम हो जाएगी तुमने भी देखा होगा अगर बल्ब में करेंट फ्लो कर रहा तो अब इसी बात जो तो हीटर गरम क्यों हो रहा है इसकी का रहा हीटिंग इफ्टान से यानि जब जब करेंट को स्लो कर आता हूं बेटा जिस भी चीज के करन फ़ो कर आता हूं वहाँ पर हमेशा हीटिंग देखने को मिलता है वाई वाई यह कंडॉक्टर अर्हाट इस तरहिके सी और यहा हुआ हुआ तो क्या हुआ 그러 फ्री उलेक्ट्रोन के पास जो कैनेक्टिक अनर्जी आई है उसका वो करेगा तो लेकर के उसका वो करेगा क्या तो वह करेगा यह जो आटम पाता कंडS रने निकल सकता नहीं किनदक्टर कikteट करके बाग यह चयाँमटектर के अब में कर सकता है इसको कनवर्ट कर दे हीट में आरकाल बार लिकालате यार पर टेलिआ नेजर को दे दे दिया हीट के फॉर्म में दे दिया और से का उपयोग हम करते हैं इसी का उपयोग हम करते हैं डिफेंट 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 अप्लाइंस में फॉर इजांपल बिटा हम लोग इलेक्ट्रिक आईरेंड यूस करते हैं करेंट पास किया रेजिस्टेंस उसमें अच्छा खाजा था तो हीट जो एनरजी दी जो इसको करेंट दिया उसके बढ़ेंगा और टाइम जितने लंबे टाइम तक चालू रखूंगा उतने टाइम तक गरम होगा काईसा दिखाते हैं फॉर्मुला निकालते तब तो समझाएंगे चला निकालते है एच का फॉर्मुला निकालते हैं कभी-कभी डेरिवेशन पूस्ट देता है कभी-कभी इसीश को कठें बनाते हुँ अच्छा वी नो वी नो हम यह जानते हैं कि जो वी होता है डाट इस डबलू बाई क्यू हाँ यो नो हाँ डवली बराबर हो जाएगा VQ हाँ यो नो हाँ नाओ नो वी ए भालटी अहाँ टेसल नो नो यूज इकूलघी ऑटी हो वह ए यह बात विट इस एकॉलेज याद रखना वी आई टी यह पंपने को पता है ना रे बाबा अपने को पता है और W और by VQ में ये Q इदर चला गया तो बन गया या W by VQ तो फटा-फट से इसको put कर दिया और put कर दिया तो W by VIT निकल के आएगा अब जितना work done होता है उतना ही heat होता है इस करण से मेरे heat की value भी निकल के आती है VIT बेसिक बेसिक इसको समझना है वेटा तो जो work done होगा वो किसके द्वारा होगा वह जो potential difference generate किया है उसके current से यहां पर work done generate होगा और जितना ज्यादा वर्क होगा उतना ही तो energy लगेगा अब जितना energy लगेगा उतना ही energy change होगा और उसी को हम लोग क्या बोलेंगे heat बोलेंगे तो नों का ही हाना दोनों का ही एसा unit joules में निकल के आता है एसा unit of heat is just अब हम लोग इसके वेरिएशन निकालते हैं तो यूज़िंग ओम्सलोग चच्चा का ओम्स चच्चा का रहाऊना करते हुए हम शक्तियों का इस्तमाल करते हुए सिधा सिधा बोल सकते हैं इसको पुट कर दो तो हम लोग ने बोला विया एच इस इकोस टू वी आईटी अब वी आईटी में हम वी इस इकोस टू आयर पुट करते हैं तो आई आर आई टी यह रखूंगा तो सिंपल सिंपल यह बन जाएगा आई स्क्वायर आर्टी हां या ना यह होए है मेरा जूर्स लॉव ऑफ हीटिंग और इसी के बारे में बात कर रहा हां इनी इन चीजों मेरी हीटिंग करती है अगर मैं आई बढ़ाउंगा तो जितना ज्यादा current दूँगा उतना ज्यादा मेरा heat बढ़ेगा जितना ज्यादा मेरा हीट बढ़ेगा जितने time तक on रखूंगा उतना ज्यादा मेरा heat बढ़ेगा जूर्स लॉप हीटिंग के पर थोड़े दर में और आते हैं और हम दूसरे ये भी कह सकते थी कि I is equal to V upon R तो हम जब VIT रखते हैं H is equal to VIT रखते हैं तो मैं यहाँ पर एक काम करता हूं इस बार I को replace करता हूं हाना V upon R से और निकालता हूं तो मेरी value निकल क्याती है V square upon RT क्या हम इसको भी juice law of heating कह सकते हैं बिल्कुल कह सकते हैं लेकिन जेनरली इसको माना जाता है इसकी ज़रत नहीं है यह भी होता है यह भी होता है यह नहीं और हम अब पुत्तर फटाफट से नोट कर फटाफट से नोट कर अजब यहां से टाइम हटा दूँगा तो यह पावर का फॉर्मला बन जाएगा देखना चलो फटाफट से इसको क्या करो बिटा नोट करो कितना असान था अब जूस लॉप हीटिंग के बारे में थोड़ा सा बात क इसको हटाया और बात किया जूस लॉफ हीटिंग के बारे में जूस लॉफ हीटिंग जूस लॉफ हीटिंग क्या कह रहा है बिटा देखो जूस लॉफ हीटिंग किसको बोले यह आर स्कॉयर आर्टी को बोले आई स्कॉयर आर्टी को बोले अब एकॉर्डिंग तु दिस ए हीड is मैं रहां पर शोक्त में लिख रहां हूं हORA ती पुईंट आधिन टीज डिरेटाफी पॉर्पोष्णल टूब डिरेगे पॉपोष्णल्ड टूप स्क्वैर यॉव अइंच चैंnot करू हूं गा उसकी स्क्वाइर आ हुआ बराबर होगा दूसरा हीट इस डारेक्ली प्रोपोर्शनल टू रेजिस्टेंस ओफ और तीसरी बात भया कि हीट इस डारेक्ली प्रोपोर्शनल तू टाइम तू टाइम गारेंट इस सप्लाइड जितने देर तक करेंट को सप्लाइड किया गया है उसके डारेक्ली प्रोपोर्शनल होगा यह हमारा जूल्स लॉफ हीटिंग होता है अब इसके लिए बहुत सारे अप्लिकेशन होते हैं मैं इसको वर्बली बोल देता हूं तुम्हारे लिए बेड़ा एक होता है बल्ब एक ह होगा मेरे भाई जैसे ही करेंट पास करूँगा तो सिंस वहां पर रेड हॉट कंडिशन तक पहुंच जाता है और जब वह ऐसा पहुंचता है तो हीट एनरजी को बहुत ज्यादा अमांट में रिलीज करता है बल्ब के अंदर कुछ-कुछ गैसे प्रेजन होते हैं जिसके दिखाए देतार कुछ देर बाद ठंड़ा जाता कुछी सेकेंट भी जाता है यानि कि जितने देर के लिए में करेंट फ्लो करूँगा उतने देर के वहां पर हीटिंग एफक्ट जैने ठोड़न और जहां पर वहां पर बंद किया वहां पर मेरीडिंग्ट खताम रिजिस्टेंस पाइब पर इस तरीके से इलेक्ट्रिक हीटर भी काम करता और बहुत सारे जितने भी तुम्हारे यहां पर एपलीकेशन तुम्हारे एंचिए में रखेंगे उस सब्सक्राइब गिव रिजन आएगा और गिव रिजन के अंदर तुमको यही चीज लिए करका ता गहांस के तो लिएलेक्टिक बात करते हैं तो जुसलाफ हीटिंग समझ भाज़ की। अब इसे के अधर हम तोड़ासा इंक बहalysts रिंग रहते हैं और फिर तुमको पावर समझाथे ऐलेक्ट्रिक पावर ठीक है एलेक्ट्रिक पावर electric power क्या होता है है या ? electric power is the energy the energy consumed per unit time the energy consumed per unit time इसको यहाँ पर simple simple से तुम यह लिख सकते हूँ यह लिख सकते हूँ यह पावर is equal to हमेशा होता है W upon t ठीक हो और यहाँ पर power is equal to W upon t है तो V it upon में t हो जाएगा और t से t तो पावर की जो वैलू निकल के आई कि that is simply V I और हमने बाकी formulas के according भी लिखना चाहें बाकी formulas के according भी लिखना चाहें तो पी इसी को लिखोगे वी आई तीक है वी आई दूसरा हमारा आया था आई square RT तो वहां पे लिखोगे i square R तीसरा हमारा आया था V square by RT तो V square by R यह हमारे power की तीनों formulas होगे हमने बस पीछे वाले में से क्या किया टी वाला term हटाया तो हमने पावर का formula बनाया पीछे वाले में से सिब टी वाला term हटाया तो इसा यूनिट ऐफ आवर इस वाट यह सवाल भी है और जवाब है ठीक है अब तुम समझ जाओ ठीक है एक बार क्या हुआ एक बार क्या हुआ एक टीचर थे तो उन्होंने क्या बोलते है सवाल पूछा एक स्टूडेंट से अब वो स्टूडेंट घा था बहूत बदमाश बहुत शैदानी करता था तो अब टीशर का मंद थे उसको मारे अब लेकिन मारे तो मारे किस कंडिशन में टीट है लोट इस अनुट पावर बट इस अइस वह इनट ऑफ पावर तेकिर वोट्ट इस तुमको रहा तो जितने बार भी आणा वाट बोलोगे वाट इस दा यूनित अफ पावर दिस इस वाट तो सिंपल सिंपल वाट तुम्हारी वोट लग जाएगी विटा वाट लग जाएगी तो भी वन वोट कितना निकल के आएगा याद करो वन वोट कितना निकल के आएगा बें सिंपली मुझी यहां से दिकत भी आई के बराबर है डाट इस पाल जूल एंप्य जूल एंपयर जूल एंपयर के बरबर आएगा वन यू आई है कि बिए यार जूल कही लिक्रावम है एक जूल कही लिक्राउं मैं तीक डूल कानी नुडि रिए व्य का बराबर आई खांड पी अब पॉटेंशिल और उसका पॉटेंशिल कर एक ब्रावर टेल गाई ओपन बार टीडर डेल वाट इस तो पी डिफाइगन व प्रूट भूस वर्ल पोटेंशल डिफ्रेंट्स अक्रॉस क्रास्सेक्शिन कि या अक्रोज दिकनेठर लिखना हो कुई देख़ा नहीं है है यह सब्सक्राइब आप बिगर युनिट स्मॉलर यूनिट इन लोग आ तुमको स्मॉलर बनाना है तो तुमको याथ करना विया मिली और माइक्रो मिलिवर्ट माइक्रोव तुमको पता जाए सकी पावर में 10 तो किल ले लग futur फिर ले लोगो मेंगा और अब भी मन नहीं भर आतो ले लो गूगhmen ड faint इसकी प्राश्टサिकल यूनिट की बात कर तो बенно प्राश्ट कर यूनिट के अंदर तुम्हारा फेवरेट आता है होर्स्पावर हो पावर कि तो सब्सक्राइब होती है इसको बोलते है इसको बोलते हैं एक्षी लेप्तुप वाला नहीं है होड में है का है अच्पी लोग बता निदिमाग बोच्छा चलता है 1hp एकट्स पावर के अंदर 646 वाट्स होटी है अब प्रैक्टिकल यूनियट होगया बिगर यूनियट होगया स्मॉलर इमिन अब आख और चीज की बात करें इसको कमर्शियल उनिट तो अगर तुम चाहो तो घुटा इस चीज़ को मिटा दिया जाए इस चीज़र को पॉस्ट नाम सही में आ रहा है किलो का मतलब टेनकी पावर में थ्री वाड का मतलब वट और ताइम का मतलब आवर का मतलब आवर घंटा यानि की कब बोलूंगा दा दा एनर्जी चिक दा या फिर दा पावर दा पावर था पावर था थाउजन वोट्ट अप्लाएंस रख अमड्राइस फुटिक समय फिर फणय और फिर फिर और इसको रहुड बोलते में किलोवक्ट आवर ही किलो वड़ आवर कर द overlap देखें एक का ओनमर सिल कम देखें किलो वत्सायं देखोगी वन किलो वाट आवर का तो इसको बोलो कि यार थाउजन वाट्स थाउजन वाट्स मल्टीप्लाइब आर्स कितना आर्स या वन आर अगर इसको अगर इसको हम लोगो क्वोड करना है जूस में तो कैसे करी फटाफट से लिखते हूं इसो एक वाट का होता है थाई होता है च्या है वाट क्या है वाट तो पावर के होता है अब पावर के लिए अगर मैं लिखों तो पावर के लिए मैं बता था डबलू बाइ टाइम सब्सक्राइब और जब मैं आर को घंटे को सेकेंड में करने की कोशिश करूंगा तो इट विल भी लिखिक 60 इंटू 60 seconds यानि की थाउजन टाइम्स 3600 थाउजन टाइम्स 3600 यानि की 3.6 इंटू 10 तो पावर 6 जूट वन किलोवाट आवर्ट आवर्ट यह अच्छी यह इसके साथ इसको ना और क्या बोलते हैं इसका अधर नेम अधर नेम फॉर के डेवलू एच के लिए एक और होता है जिसको बोलते हैं वह कि इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं बिए ंजेयन यह अधर हां तर दे इसको कहते हैं मोडव और आफ ट्रेड यूनि सबस्या चे匹्टर हमारा समारा होपफुली तुम लोग यार इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर पूरा कर पूरा समझ में आगा होगा तुम्हारे बोर्ट की पूरी के त्यारी हो गई होगी हमने एक शॉट में पूरे ही डिटेल के साथ इस चैप्टर को अब हमाने हंडेट परसंट तरीके से समाप्त कर लिया है तुम्हारे साइन्स का एक चैप्टर निपड़ गया है इसी तरीके से बाकी चैप्टर के भी वन शॉट तुम्हारे पास जल्दी से जल्दी आ जाएंगे इसका सेप्रेट कोश्चन प्राक्टिस सेशन जरूर से आएगा तो उसको अटेंड करोगे तो तुम्हारे चैप्टर के साथ में और इस तरीके से पढ़ेंगे यह चैप्टर होता है तुम्हारा समाब हम मिलते हैं तुम्हारे वाजे चैप्टर में तब तक के लिए बाई जो तुम को नादी कर दिती अप्टित लो